हेलो बच्चों, नमस्कार, जय pw. सभी pw लवर्स को मेरा सलाम। मैं सुनील कुमार यादव आपका स्काई सर एक बार दोबारा से हाजिर हूं दोस्तों आपके सामने इस Mind Map सीरीज में लेकर complete chapter that is biomolecules. लगातार आप लोगों की तरफ से इस चैप्टर की भारी डिमांड आ रही थी और ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है जिससे हर साल neet में दो तीन क्वेश्चन फंस ही रहे हैं, आ रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, सीट बेल्ट लगा लीजिए और हम बड़े धमाकेदार तरीके से रिवाइज करने वाले हैं इस बायोमोलिक्यूल चैप्टर को। अब जब इस चैप्टर को शुरू करूं तो सबसे पहले बच्चे के दिमाग में क्वेश्चन आता है कि सर यहां पे नाम दिया चैप्टर का बायोमोलिक्यूल, आप बताइए इस biomolecules का मतलब क्या है? बेटा bio मतलब लिविंग और मॉलिक्यूल्स का मतलब कंपाउंड, ऐसे कंपाउंड जो लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी में प्रेजेंट है। अब लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी में तो ऑर्गेनिक कंपाउंड भी प्रेजेंट है, इनऑर्गेनिक कंपाउंड भी प्रेजेंट है, तो biomolecules में किसमें किसको काउंट किया गया है? बेटा biomolecules में केवल ऑर्गेनिक कंपाउंड के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो मैंने कहा all organic compounds which are found in the body of living organism, उन्हें क्या बोलते हैं? biomolecules. उन्हें क्या बोलते हैं? biomolecules. लेकिन धरती पे लिविंग ऑर्गेनिज्म तो खूब सारे अलग-अलग टाइप के हैं। अरे जब अलग-अलग टाइप के लिविंग ऑर्गेनिज्म है तो सवाल ये उठा क्या सारे के सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म में सिमिलर टाइप के केमिकल कंपाउंड्स प्रेजेंट है? अरे हाँ कि ना भैया, हम ऐसे नहीं बता सकते, हमें अलग-अलग एनिमल लेना पड़ेगा, उनकी बॉडी से केमिकल मटेरियल्स को आइसोलेट करना पड़ेगा, देन चेक करना पड़ेगा, तभी हम, हम इस बात का जवाब दे सकते हैं कि क्या धरती पे present different type of living organism में similar kinds of chemical material और मैं कहूं biomolecules प्रेजेंट है कि नहीं है। चलिए हमने एक्सपेरिमेंट किया, हमने क्या काम किया, एनिमल की बॉडी से लिया एनिमल टिश्यू, प्लांट की बॉडी से लिया प्लांट टिश्यू एंड लिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ये लिए और इनकी बॉडी से केमिकल सबस्टेंसेस को बाहर निकाला और उनका केमिकल एनालिसिस किया। जब केमिकल एनालिसिस किया तो हमें पता चला कि ये जो different types of living organism है इनकी बॉडी में similar type of chemical present है, similar type of chemical present है, लेकिन उनका अमाउंट अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग था। मतलब है तो सिमिलर टाइप ऑफ केमिकल्स, लेकिन अमाउंट क्या कर रहा है, वेरी कर रहा है। अमाउंट क्या कर रहा है, वेरी कर रहा है। अरे अमाउंट अलग-अलग था तभी तो इनका केमिकल कंपोजिशन भी क्या हो गया, अलग-अलग। ये अलग-अलग ऑर्गेनिज्म है। चले नेक्स्ट सवाल था, सर ये तो लिविंग के बीच बताया आपने, क्या हम नॉन लिविंग एंड लिविंग को कंपैरिजन करें तो उनमें भी कोई सिमिलरिटी है? चलो भाई साहब उसको भी चेक कर लेते हैं। हमने एनिमल टिश्यू लिया, दैट इज एक लिविंग मैटर लिया, एंड दूसरा हमने लिया earth crust, that is non living matter लिया। जब इन दोनों का केमिकल एनालिसिस किया तो रिजल्ट दिल दहला देने वाला था। रिजल्ट क्या था?
कि जब earth crust and animal tissue को स्टडी करते हैं तो इन दोनों में भी सिमिलर टाइप के केमिकल प्रेजेंट है, लेकिन अमाउंट क्या था? अमाउंट था different. Similar type of chemical है लेकिन अमाउंट क्या था? डिफरेंट था। सवाल था सर अगर earth crust and human being की बॉडी में बात करके चले तो कौन-कौन से ऐसे एलिमेंट्स प्रेजेंट थे एंड उनका अमाउंट कितना कितना था? बड़े ध्यान से देखिएगा। मैंने इस काम के लिए एनसीईआरटी माता का ही सेक्शन लिया। एक साइड हमने लिया अर्थ क्रस्ट, दूसरी साइड लिया ह्यूमन बॉडी, और हम बात कर रहे हैं कि अर्थ क्रस्ट जो था उसके वेट में कौन सा केमिकल मटेरियल एलिमेंट कितना परसेंट रोल प्ले कर रहा है एंड ह्यूमन बीइंग की बॉडी के वेट में कौन सा एलिमेंट कितना रोल प्ले कर रहा है। चलिए बड़े ध्यान से देखते हैं। सबसे पहले पूछेगा बताओ मोस्ट अबेंडेंट केमिकल कौन सा है अर्थ क्रस्ट में? तो बेटा अर्थ क्रस्ट का मोस्ट अबेंडेंट जो है वो है मेरे पास ऑक्सीजन। मोस्ट अबेंडेंट कौन सा है? ऑक्सीजन। वो कहेगा बताओ अर्थ क्रस्ट में मोस्ट अबेंडेंट कौन सा? ऑक्सीजन। यही अर्थ क्रस्ट के वेट में मैक्सिमम रोल प्ले करता है, कितना? 46.6%। अगला सवाल था ह्यूमन बीइंग की बॉडी का मोस्ट अबेंडेंट, ह्यूमन बीइंग की बॉडी में भी ऑक्सीजन ही है और ये कितना रोल प्ले कर रहा है? ये रोल प्ले कर रहा है बेटा 65%। चलूं मैं आगे। अगला सवाल था, वो पूछेगा बताओ अर्थ क्रस्ट में मिनिमम अमाउंट में प्रेजेंट केमिकल कौन सा है? अरे अर्थ क्रस्ट में सबसे कम वेरी लिटिल अमाउंट में प्रेजेंट है, वो प्रेजेंट है बेटा नाइट्रोजन। नाइट्रोजन नेग्लिजिबल अमाउंट में प्रेजेंट है। वो कहेगा हमारी बॉडी में कौन सा था जो नेग्लिजिबल अमाउंट में प्रेजेंट है? हमने कहा हमारी बॉडी में नेग्लिजिबल अमाउंट में प्रेजेंट है, वो प्रेजेंट है कोई और नहीं बेटा, वो प्रेजेंट है अपने पास सिलिकॉन। कौन है? सिलिकॉन। ध्यान रखना ये नाइट्रोजन जो अर्थ क्रस्ट में बहुत थोड़े से अमाउंट में प्रेजेंट है, ये ह्यूमन बीइंग की बॉडी का थर्ड मोस्ट अबेंडेंट एलिमेंट है, थर्ड मोस्ट अबेंडेंट एलिमेंट है। पहले पे कौन सा था? फर्स्ट ऑक्सीजन। सेकंड नंबर पे कौन सा? सेकंड पे कार्बन। और थर्ड मोस्ट अबेंडेंट कौन सा? वो थर्ड मोस्ट अबेंडेंट मेरे पास है नाइट्रोजन। पांचवें पे किसका था? थर्ड के बाद फोर्थ पे किसका था? फोर्थ पे था बेटा मेरे पास हाइड्रोजन का, एंड उसके बाद मेरे पास था फिफ्थ पे, वो फिफ्थ पे मेरे पास था सल्फर का। चले इसी तरह अगर पूछे बताओ अर्थ क्रस्ट का मोस्ट अबेंडेंट कौन सा, तो बेटा ध्यान रखना जब भी कोई अर्थ क्रस्ट के बारे में बात करके चले तो ध्यान रखना अर्थ क्रस्ट पे most abundant that is first position पे कौन सा आया? ऑक्सीजन। दूसरे नंबर पे जो हमारी बॉडी में नाक के बराबर है दैट इज सिलिकॉन, ये यहां का सेकंड मोस्ट अबेंडेंट एलिमेंट है, सेकंड मोस्ट अबेंडेंट एलिमेंट है। इस टेबल में थर्ड नंबर पे आता है मेरे पास, वो आता है कैल्शियम। कैल्शियम जो है यहां पे थर्ड मोस्ट अबेंडेंट केमिकल है। फोर्थ नंबर पे यहां पे आता है, वो मेरे पास आता है सोडियम। सोडियम मेरे पास फोर्थ मोस्ट अबेंडेंट केमिकल है। पांचवें नंबर पे मेरे पास आता है मैग्नीशियम। अर्थ क्रस्ट में पांचवा मोस्ट अबेंडेंट जो इस टेबल में दिया गया है वो कौन सा है? वो मेरे पास है कैल्शियम। अब सवाल पूछेगा, सवाल कहेगा कि सर ये तो हमने इन्हीं के बारे में बात करी, अगर हम सवाल का डायरेक्शन बदले और हम ये पूछना चाहे कि कौन कौन से एलिमेंट है जो ह्यूमन बीइंग की बॉडी में ज्यादा है as compare to earth crust, और कौन कौन से ऐसे हैं जो अर्थ क्रस्ट में ज्यादा है as compare to human body, तो ध्यान रखना carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen and S for sulphur, ये पाँच ऐसे हैं जो ह्यूमन बीइंग की बॉडी में ज्यादा है, ह्यूमन बीइंग की बॉडी में ज्यादा है as compare to earth crust. तो हमने बोला ये क्या था, हमने बोला ह्यूमन बॉडी में ज्यादा है compare to earth crust. Earth crust के कंपैरिजन में ह्यूमन बीइंग की बॉडी में ये ज्यादा है। इनको छोड़ के बाकी सारे ऐसे थे जो अर्थ क्रस्ट में ज्यादा है और ह्यूमन बीइंग की बॉडी में कम है। चले भैया, ये टेबल बाय हार्ट लर्न करनी है बिल्कुल दिल लगा के। चले नेक्स्ट देखिएगा, अगली बात करते हैं। सर एक क्वेश्चन दिमाग में था, हमने कहा भाई साहब बोलो। क्वेश्चन था what types of organic compound are found in living body. Living body में कौन कौन से ऑर्गेनिक कंपाउंड प्रेजेंट है? भैया हम ऐसे नहीं बता सकते, इसके लिए हमें लिविंग ऑर्गेनिज्म का केमिकल एनालिसिस करना पड़ेगा। तो करते हैं केमिकल एनालिसिस। बेटा हमने केमिकल एनालिसिस करने के लिए लिया मोटर, that is उखली ली, ये लिया एक पेसल, that is मूसली ली, उखली मूसली ली, इस उखली में भर लिया हमने एक एसिड जिसको बोलते हैं ट्राइक्लोरोएसिटिक एसिड। कौन सा भर लिया? ट्राइक्लोरोएसिटिक एसिड। और इसमें हमने लिविंग टिश्यू डाल दिया। अगर एनिमल का डाल रहे हैं तो हमने लीवर का छोटा सा पार्ट डाल दिया, अगर प्लांट का डाल रहे हैं तो मान लीजिए हमने लीफ का छोटा सा पार्ट डाल दिया, वो डाल दिया। और अब मूसली से इसको कूटते हैं, that is इसको क्या किया, ग्राइंड किया। जब इसको ग्राइंड किया तो थोड़ी देर में ये एक गाढ़े सॉल्यूशन में कन्वर्ट हो गया जिसको हमने बोल दिया थिक स्लरी। क्या बोल दिया इसमें को? Thick slurry. अब हमने क्या काम किया, हमने एक नया बर्तन लिया, उसके ऊपर कॉटन और चीज का क्लोथ लगाया और इस पूरे के पूरे मटेरियल को ट्रांसफर कर दिया कहां पे, चीज और कॉटन वाले कपड़े पे। जब चीज और कॉटन के कपड़े पे इसको ट्रांसफर कर दिया और अब इस कपड़े को दबाया, दबाया तो हुआ क्या, इसमें से मटेरियल लगातार क्या होने लगा, छलने लगा, फिल्टर होने लगा और फिल्टर होके कहां आने लगा, नीचे। हमने बोला जब कपड़े को स्ट्रेंड द क्लॉथ, कपड़े को जब निचोड़ा दबाया तो ये जो मेरे पास थिक स्लरी था ये इसमें से मटेरियल क्या होने लगा, छनने लगा, छन के और मटेरियल जाने लगा नीचे। हमने बोला जब मटेरियल नीचे गया तो हमने क्या देखा, पूरा जितना मैक्सिमम दबाव से कपड़े को निचोड़ सकते थे निचोड़ा। निचोड़ने के बाद हमने देखा कि कुछ मटेरियल तो फिल्टर होके आ गए नीचे वाले बर्तन में और कुछ मटेरियल अभी भी कपड़े के अंदर प्रेजेंट था। मतलब ये थिक स्लरी कितने पार्ट में डिवाइड होगा, दो पार्ट में। एक वो जो कॉटन के क्लोथ से छन के नीचे आ गया, जो छन के नीचे आ गया उसको हमने बोल दिया बेटा फिल्ट्रेट, जो छन के नीचे आ गया उसको क्या बोल दिया, फिल्ट्रेट। और जो कपड़े के ऊपर ही रह गया उसको अपन ने बोल दिया रिटेंटेट।
उसको क्या बोल दिया? रिटेंटेट। मतलब थिक स्लरी कितने पार्ट में डिवाइड हुआ? दो पार्ट में, एक फिल्ट्रेट जो छन के नीचे आ गया, एक रिटेंटेट जो कपड़े के अंदर रह गया। अब सवाल यह था सर छन के नीचे कौन सा आया? हमने कहा छन के नीचे वो आया होगा जो इस एसिड में, ट्राइक्लोरोएसिटिक एसिड में घुल गया होगा। जो इस एसिड में घुल गया होगा वो छन के क्या आ गया? नीचे। और जो एसिड में नहीं घुला वो क्या रह गया? कपड़े के ऊपर। तो मैंने कहा जो फिल्ट्रेट है उसी का दूसरा नाम है एसिड सोल्यूबल पूल, उसी का नाम है एसिड सोल्यूबल पूल। और जो कपड़े के अंदर रह गया वो वो था जो एसिड में नहीं घुला, इसलिए उसे बोलते हैं एसिड इनसोल्यूबल पूल, उसे बोलते हैं एसिड इनसोल्यूबल पूल। अब एक सवाल था सर हमने यहां पे टिश्यू को ग्राइंड किया तो पक्का उसमें खूब सारी सेल होगी, आपने बताया था कि टिश्यू में खूब सारी सेल होती है। हमने कहा भैया बिल्कुल सेल होगी। अगर सेल होगी तो उस सेल के अंदर होता है साइटोप्लाज्म, उस साइटोप्लाज्म में लिक्विड मटेरियल भी होता है जिसको बोलते हैं साइटोसोलिक पार्ट, और उसके अंदर खूब सारे सेल ऑर्गेनेल्स भी होते हैं, खूब सारे दूसरे केमिकल सब्सटेंस भी होते हैं। हमने कहा आप ये बताइए कि लिक्विड पार्ट ऑफ साइटोप्लाज्म होगा, दैट इज साइटोसोल होगा, वो कहां होगा? वो फिल्टर होके नीचे आ गया, दैट इज फिल्ट्रेट में होगा कि रिटेंटेट में होगा? हमने कहा कि भाई साहब सीधी सी बात, जो पार्ट लिक्विड था वो लिक्विड पार्ट तो आसानी से छन के आ गया होगा। तो मैं कह दूं कि फिल्ट्रेट में साइटोसोलिक पार्ट क्या होता है? प्रेजेंट। हमने बोला यहां पे साइटोसोलिक पार्ट जो था वो क्या होता है? वो अपने पास होता है प्रेजेंट। पहली बात, जब भी पूछे रिटेंटेट में, हमने बोला साइटोप्लाज्म में और भी दूसरी चीजें थी, दैट इज सेल ऑर्गेनेल्स। जो सेल ऑर्गेनेल्स थे वो कहां रहेंगे? कपड़े के अंदर रहेंगे, मतलब वो एसिड में घुले नहीं थे। तो मैंने कहा कि इसमें सेल ऑर्गेनेल्स वो क्या होते हैं? वो होते हैं बेटा प्रेजेंट। सेल ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट होते हैं, वो किसमें होते हैं? रिटेंटेट में प्रेजेंट होते हैं। चलो मैं आगे, अब काम की बात सुनना। ये तो हमने जनरल बात करी। अब सवाल था कि सर फिल्ट्रेट जो था उसमें साइटोसोलिक पार्ट था, ऊपर वाले में सेल ऑर्गेनेल्स थे, क्या इनके अलावा भी और कोई चीजें थी? आप हमें तो ये बताइए कि कौन कौन से केमिकल कंपाउंड तो यहां पे प्रेजेंट थे फिल्ट्रेट में, कौन कौन से केमिकल कंपाउंड जो थे वो रिटेंटेट में प्रेजेंट थे। बड़े ध्यान से देखना, जितने भी इनऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं, जितने भी इनऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं वो सारे के सारे इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं? यहीं पे प्रेजेंट होते हैं। हमने बोला इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स वो क्या होते हैं? सारे के सारे इसी में प्रेजेंट होते हैं, दैट इज फिल्ट्रेट में प्रेजेंट होते हैं। चले सवाल था तो फिल्ट्रेट में क्या कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड नहीं होता? नहीं, ऑर्गेनिक कंपाउंड भी होता है। अब हमें बात तो किसके बारे में करनी है? ऑर्गेनिक कंपाउंड के बारे में, क्योंकि biomolecules का मतलब ही हमने बोला वो सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड जो एक लिविंग बॉडी में प्रेजेंट है उन्हें तो बोलते हैं biomolecules. चलिए हम थोड़ा सा खुल के बात करते हैं।
देखो भाई साहब, हमने बोला हमारे पास क्या था, थिक स्लरी। थिक स्लरी को कितने पार्ट में डिवाइड किया? आप बोलोगे सर दो पार्ट में। कौन कौन सा पार्ट? हमने बोला एक तो एसिड सोल्यूबल पार्ट जिसको बोला फिल्ट्रेट, एक एसिड इनसोल्यूबल पार्ट जिसको बोला रिटेंटेट। हमने फिल्ट्रेट का सैंपल लिया, उसमें क्या देखा, साइटोसोलिक पार्ट भी है, इनऑर्गेनिक सबस्टेंस भी और कंपाउंड भी उसके अंदर प्रेजेंट है। चले उसके अलावा क्या था, उसके अलावा वाली चीजें मैं बात कर रहा हूं। हमने क्या देखा, इस फिल्ट्रेट में अपने पास मोनोसेक्राइड्स प्रेजेंट है, that is glucose fructose present है। यहां पे अमाइनो एसिड्स प्रेजेंट है, क्या प्रेजेंट है, अमाइनो एसिड। यहां पे न्यूक्लियोसाइड्स एंड न्यूक्लियोटाइड्स प्रेजेंट है। ये सारी सारी चीजें क्या प्रेजेंट थी, एसिड सोल्यूबल पूल में प्रेजेंट थी। जब हमने एसिड इनसोल्यूबल पूल में देखा तो वहां पे हमें पॉलीसेकेराइड मिला, पॉलीसेकेराइड प्रेजेंट है, यहां पे प्रोटीन्स भी प्रेजेंट है, यहां पे न्यूक्लिक एसिड भी प्रेजेंट है एंड यहां पे लिपिड्स भी प्रेजेंट है। ये किसमें था, एसिड इनसोल्यूबल पूल में था। हमने कहा कि भैया हम चेक करके देखते हैं। जब हमने एसिड सोल्यूबल पार्ट में present monosaccharide, amino acid, nucleotides वगैरह को स्टडी किया तो पता चला ये सारी की सारी मोनोमेरिक यूनिट है जिनके पॉलीमराइजेशन से, पॉलीमराइजेशन से पॉलीमर बनता है, जिनके पॉलीमराइजेशन से क्या बनता है, पॉलीमर बनता है। मतलब ये सारे के सारे स्मॉल मॉलिक्यूल्स थे, मोनोमेरिक यूनिट्स थी, मतलब ये पॉलीमर नहीं थे, नॉन पॉलीमेरिक सब्सटेंसेस थे। इनका मॉलिक्यूलर वेट भी था क्या, बहुत कम। इनका मॉलिक्यूलर वेट जो था वो लगभग 18 टू 800 डाल्टन तक वेरी करता था, 18 टू 800 डाल्टन तक वेरी करता था। तो हमने कहा कि एसिड सोल्यूबल पूल में ये जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है ये पहले तो मोनोमेरिक यूनिट है, प्लस इनका मॉलिक्यूलर वेट भी है कम, इसलिए साइज भी क्या था, छोटा, इसलिए हमने इसको बोल दिया माइक्रोमोलिक्यूल्स। तो जब भी बोले बताओ माइक्रोमोलिक्यूल्स किसमें प्रेजेंट होंगे, आप कहोगे एसिड सोल्यूबल पूल में। नेक्स्ट हम गए एसिड इनसोल्यूबल पे, हमने देखा पॉलीसेकेराइड है, अरे पॉलीसेकेराइड किसका पॉलीमर है, मोनोसेकेराइड का पॉलीमर है। यहां पे प्रोटीन्स है, प्रोटीन किसका पॉलीमर है, अमाइनो एसिड का पॉलीमर है। यहां पे न्यूक्लिक एसिड है और न्यूक्लिक एसिड किसका पॉलीमर है, न्यूक्लियोटाइड का पॉलीमर है। मतलब ये तीनों के तीनों कैसे है, पॉलीमेरिक सबस्टेंस है। कैसे है, पॉलीमेरिक, जबकि ये कैसे थे, मोनोमेरिक। यार ये पॉलीमेरिक है। जब ये बहुत सारे मोनोमेरिक यूनिट के रिपीटेशन से बनते हैं तो इनका साइज भी क्या होगा, बड़ा, और मॉलिक्यूलर वेट भी होगा ज्यादा। हमने क्या देखा कि इनका मॉलिक्यूलर वेट जो था वो 10,000 डाल्टन और उससे ज्यादा का मॉलिक्यूलर वेट था। हमने कहा साइज बड़ा, मॉलिक्यूलर वेट भी ज्यादा, इसलिए हमने इनको बोल दिया मैक्रोमोलिक्यूल। क्या बोल दिया, मैक्रोमोलिक्यूल। लेकिन दोस्तों हमारे दिमाग की बत्ती गुल कर दी, वो कर दी इस लिपिड ने। किसने कर दी, इस लिपिड में। लिपिड कहां प्रेजेंट था, एसिड इनसोल्यूबल पूल में प्रेजेंट था। लेकिन लिपिड भी इन माइक इन माइक्रोमोलिक्यूल की तरह नॉन पॉलीमेरिक सबस्टेंस है। ध्यान रखना, लिपिड कभी भी पॉलीमर नहीं बनना था, या मैं कहूं लिपिड पॉलीमर नहीं है। चले, अगर कोई कहे कि लिपिड्स फैटी एसिड के पॉलीमर है तो याद रखना बात क्या हुई, गलत, ये नॉन पॉलीमेरिक है, पहली बात। एंड दूसरा, इनका होता है, कितना होता है वो? 800 डाल्टन या उससे कम होता है, 800 डाल्टन या उससे कम होता है। किसका मोलिकुलर वेट? लिपिड्स का मोलिकुलर वेट। चले, तो कहने का मतलब नॉन पॉलीमेरिक सब्सटेंस है एंड मोलिकुलर वेट भी कम, ये दोनों के दोनों करेक्टर किससे मैच कर रहे हैं? इन माइक्रोमोलिक्यूल से मैच कर रहे हैं। इसलिए मैं कह दूं कि लिपिड जो है वो क्या है? एक माइक्रोमोलिक्यूल, ये एक मैक्रोमोलिक्यूल नहीं है, ये एक मैक्रोमोलिक्यूल नहीं है। सवाल था सर लिपिड एक माइक्रोमोलिक्यूल होने के बाद भी इस एसिड इनसोल्युबल पूल में माइक्रोमोलिक्यूल मैक्रोमोलिक्यूल के साथ क्यों है? ये तो इस एसिड सोल्यूबल पूल में इन माइक्रोमोलिक्यूल के साथ होना चाहिए था। यार उसकी कहानी अलग है। जब हम किसी भी सेल को ग्राइंड करते हैं तो उस सेल की सेल मेम्ब्रेन छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाती है, और सेल मेम्ब्रेन का मेन पार्ट क्या था? लिपिड। मेन पार्ट क्या था? लिपिड। और लिपिड अपनी हाइड्रोफोबिक नेचर की वजह से छोटी छोटी वेसिकल्स बना लेते हैं, और वो वेसिकल्स जो है वो इस एसिड में, ट्राइक्लोरोएसिटिक एसिड में सोल्यूबल नहीं है। अरे जब एसिड में नहीं घुली तो नहीं घुली तो नहीं घुलने वाले पार्ट के साथ ही रहेगी, that is they are separated along with, along with macromolecules, किसमें? एसिड इनसोल्युबल पूल में। चलूं मैं आगे, यहां तक की बात खत्म हुई, अपन थोड़ा आगे बढ़ते हैं। सवाल था सर अगर हमसे कोई पूछे कि केमिकल कंपोजिशन ऑफ सेल बताइए, बेटा यहां पे हमने लिया कंपोनेंट का नाम और दूसरी तरफ हमने लिया वो लिया परसेंटेज ऑफ सेल मास, कि वो सेल के मास में कितना कंट्रीब्यूट करता है। सबसे पहले देखा हमने पानी जो है वो सेल के मास में 70 से 90% कंट्रीब्यूट करता है। नेक्स्ट प्रोटीन जो है वो सेल के मास में 10 से 15% कंट्रीब्यूट करता है। इसी तरह न्यूक्लिक एसिड है वो 5 से 7% कंट्रीब्यूट करता है। कार्बोहाइड्रेट है वो 3% के आसपास कंट्रीब्यूट करते हैं। लिपिड्स 2% कंट्रीब्यूट करते हैं एंड आयंस 1% कंट्रीब्यूट करता है। अब सवाल कैसे पूछेगा? वो कहेगा बताओ सेल में प्रेजेंट मोस्ट अबंडेंट केमिकल कौन सा है, वर्ड यूज किया केमिकल कौन सा है, तो सबसे ज्यादा केमिकल कौन सा था? वाटर था। चले अगर कहे कि बताओ सेल में present most abundant organic compound, water organic compound नहीं है, ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा है? वो मेरे पास है प्रोटीन। चले वो कहेगा बताओ सेल में मोस्ट अबंडेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा? प्रोटीन। वो कहेगा बताओ सेल में present second most abundant chemical, सबसे ज्यादा केमिकल कौन सा? वाटर। और वाटर के बाद दूसरे नंबर पे कौन सा? प्रोटीन। तो प्रोटीन सेकंड मोस्ट अबंडेंट तो केमिकल है, लेकिन मोस्ट अबंडेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड है। मैंने दोनों की दोनों लाइन लिख दी। अगर कहे कि सेल के अंदर present second most abundant chemical कौन सा है, केमिकल कौन सा है, तो आप बोलोगे प्रोटीन। अगर कहे कि सेल के अंदर second most abundant organic compound कौन सा है, तो वो कौन सा हुआ बेटा? Nucleic acid. बेटा यहां से केवल यही सवाल पूछे जाएंगे, आप इनको बाय हार्ट लर्न कर लेना, ठीक है जी। जो भी क्वेश्चंस थे मैंने साइड में मेंशन कर दिए हैं दोस्तों। अपन आगे बढ़ते हैं।
अपन बात करते हैं मेटाबोलाइट्स के बारे में। सवाल यही आता है सर मेटाबोलाइट्स क्या है? बेटा metabolites are product of metabolism, या वो प्रोडक्ट्स, वो मटेरियल जो मेटाबॉलिज्म के दौरान बनता है। अब ये दो टाइप का होता है, एक होता है प्राइमरी मेटाबोलाइट्स एंड दूसरा मेरे पास होता है सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स। दूसरा मेरे पास होता है सेकेंडरी मेटाबोलाइट। ध्यान रखना primary metabolite each and every organism में प्रेजेंट होते हैं, जबकि सेकेंडरी मेटाबोलाइट सभी ऑर्गेनिज्म में नहीं होते, ये सम स्पेसिफिक ऑर्गेनिज्म में ही मिलते हैं। सवाल था सर प्राइमरी मेटाबोलाइट हर एक ऑर्गेनिज्म में मिलने क्यों जरूरी है? वो इसलिए जरूरी है क्योंकि प्राइमरी मेटाबोलाइट किसी भी ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए असेंशियल है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए बेहद जरूरी है। अगर किसी ऑर्गेनिज्म में प्राइमरी मेटाबोलाइट नहीं होंगे तो उनका ग्रोथ एंड डेवलपमेंट प्रभावित होगा या नहीं हो पाएगा, जबकि सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में कोई रोल नहीं है। इसका मतलब तो यह हुआ कि प्राइमरी मेटाबोलाइट है, ये बॉडी की फिजियोलॉजिकल एक्टिविटीज है, फिजियोलॉजिकल एक्टिविटीज है, उनमें डायरेक्टली पार्टिसिपेट कर रहे हैं, मेटाबॉलिक एक्टिविटी में डायरेक्टली पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और बॉडी में क्या चेंज करवा रहे हैं, क्या फिजियोलॉजिकल, कौन सा फिजियोलॉजिकल प्रोसेस करवा रहे हैं, उसके बारे में हमें पता है। जबकि इनका बॉडी के फिजियोलॉजिकल प्रोसेस में क्या रोल है यह हमें पता नहीं है। चले भैया अपना आगे नेक्स्ट अगली बात बच्चे, ये जो प्राइमरी मेटाबोलाइट्स है इनके कुछ एग्जांपल्स अपन में गिवन है, लाइक ग्लूकोज हुआ, अमाइनो एसिड्स हुआ, क्लोरोफिल हुआ, हीमोग्लोबिन में प्रेजेंट हीम हुआ, न्यूक्लिक एसिड हुआ, ये सारे सारे क्या है, प्राइमरी मेटाबोलाइट्स हैं। लेकिन जब भी पूछे सेकेंडरी मेटाबोलाइट, हमने बोला सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स जो थे वो ऑर्गेनिज्म के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में कोई रोल प्ले नहीं करते, और ना ही हमें यह पता कि बॉडी के फिजियोलॉजिकल प्रोसेस में उनका क्या काम है। तो सवाल था सर उनका क्या काम था? बेटा एग्जैक्टली में उनको ह्यूमन वेलफेयर में यूज लिया जाता है, और कुछ सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स ऐसे भी हैं जिनका इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस है। सवाल था सर सेकेंडरी मेटाबोलाइट के कोई एग्जांपल बता पाओगे? हाँ, रबर जो है सेकेंडरी मेटाबोलाइट है, गम जो है सेकेंडरी मेटाबोलाइट है, सेंट जो है सेकेंडरी मेटाबोलाइट है, ड्रग्स जो है सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स है, एल्केलॉइड्स जो है वो भी सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स है। और कुछ सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स के एग्जांपल तो एनसीईआरटी माता ने दिए भी है, और यहां से प्रीवियस ईयर की neet में क्वेश्चन भी आए हैं। अगर तुमने प्रीवियस ईयर की neet के पेपर देखे होंगे तो आपको लग गया होगा कि यहां से क्वेश्चन आए। तो यहां पे कुछ सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स है, जैसे क्या पूछे बताओ ड्रग्स टाइप का सेकेंडरी मेटाबोलाइट का एग्जांपल बताओ, हम बोलेंगे विनब्लास्टिन एंड कुरकुमिन। अगर कहे एसेंशियल ऑयल टाइप का सेकेंडरी मेटाबोलाइट कौन सा है, हमने बोला लेमन ग्रास ऑयल। जो एनसीईआरटी ने एग्जांपल दे रखे केवल वो ही लर्न करने हैं, उससे बाहर कोई बात नहीं करनी है। वो पूछेगा लैक्टिन्स टाइप का सेकेंडरी मेटाबोलाइट, हम कहेंगे कौन कहना वैलिन ए।
वो पूछेगा टॉक्सिक टाइप का सेकेंडरी मेटाबोलाइट, आप करोगे एब्रीन एंड रिसिन। वो कहेगा एल्केलॉइड्स कौन से हैं जो सेकेंडरी मेटाबोलाइट है, बड़े फेमस एग्जांपल एनसीईआरटी दिए, मॉर्फिन एंड कोडीन। वो पूछेगा पिगमेंट्स भी सेकेंडरी मेटाबोलाइट है, हम कहेंगे हाँ। बोला कोई एग्जांपल, हमने कहा कैरोटीनोइड एंड एंथोसाइनिन। ध्यान रखना क्लोरोफिल भी एक पिगमेंट है लेकिन वो एक प्राइमरी मेटाबोलाइट है, वो सेकेंडरी मेटाबोलाइट में नहीं आता, जबकि carotenoid and anthocyanin secondary metabolite के एग्जांपल है। पॉलीमेरिक सबस्टेंस, हाँ जैसे अपन बात करके चले रब, रबर के बारे में, गम के बारे में, एंड सेल्यूलोज जो है वो भी एक सेकेंडरी मेटाबोलाइट है। नेक्स्ट टर्पिनोइड्स, टर्पिनोइड्स में मोनोटर्पीन, डाइटर्पीन, ये भी क्या है बेटा, ये भी सब सेकेंडरी मेटाबोलाइट है। ये टेबल बिल्कुल एनसीईआरटी की टेबल है जो मैंने आपके सामने छाप दी है। चले भैया अपन थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स के बाद हम बात करते हैं सेल में प्रेजेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में। बेटा हम यहां पे चार टाइप के ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में बात करेंगे, कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में, लिपिड्स के बारे में, प्रोटीन्स के बारे में एंड न्यूक्लिक एसिड के बारे में। सबसे पहले हमने बात किया कार्बोहाइड्रेट के बारे में। बेटा जैसा कि आपको पता है कि कार्बोहाइड्रेट में दो वर्ड है, पहला वर्ड है कार्बो एंड दूसरा वर्ड है हाइड्रेट्स, मतलब हाइड्रेट्स ऑफ कार्बन, क्योंकि इनमें, इनमें हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन का रेशियो होता है वो होता है टू इज टू वन का रेशियो होता है, जो कि वाटर के सिमिलर है, इसलिए कार्बोहाइड्रेट को बोलते हैं हाइड्रेट्स ऑफ कार्बन। और हमारी बॉडी को जब एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है तो बॉडी सबसे पहले किसे तोड़ती है, कार्बोहाइड्रेट को तोड़ती है, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट को डायरेक्टली तोड़ के एनर्जी प्रोड्यूस करी जा सकती है। अब ये कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं ये एग्जैक्टली में थ्री टाइप्स के होते हैं। कितने टाइप्स के होते हैं? थ्री टाइप्स के। सबसे पहले टाइप के कार्बोहाइड्रेट को बोलते हैं मोनोसेक्राइड। ये मोनोसेक्राइड जो अपने पास है ये सिंपलेस्ट कार्बोहाइड्रेट है। कैसे है बेटा? सिंपलेस्ट कार्बोहाइड्रेट है, मतलब अगर इन कार्बोहाइड्रेट का मैं हाइड्रोलाइसिस करूं तो इनका हाइड्रोलाइसिस पॉसिबल नहीं है, इन्हें और आगे तोड़ पाना पॉसिबल नहीं है। चले अगला था, नेक्स्ट अगला मेरे पास था ओलिगोसेक्राइड। बेटा ओलिगोसेक्राइड वो कार्बोहाइड्रेट थे जो कि दो से लेके नौ, टू टू नाइन मोनोसेक्राइड से मिलके बने थे। मतलब अगर ओलिगोसेक्राइड का हाइड्रोलाइसिस करूंगा तो मुझे two to nine monosaccharide unit मिलेगी। नेक्स्ट तीसरा था मेरे पास पॉलीसेक्राइड। पॉली, पॉली मतलब मैनी और सेक्राइड का मतलब शुगर, मतलब ऐसे कार्बोहाइड्रेट जो बहुत सारी शुगर यूनिट्स के रिपीटेशन से बने। कितनी? वो थी मेरे पास टेन से लेके थाउजेंड्स ऑफ मोनोसेक्राइड यूनिट के रिपीटेशन से बन रहे थे पॉलीसेक्राइड। तो कहने का मतलब जब एक पॉलीसेक्राइड का हाइड्रोलाइसिस करूंगा तो मुझे टेन से लेके थाउजेंड्स ऑफ मोनोसेक्राइड यूनिट मिलेगी। मतलब यह हुआ कि सबसे बड़ा साइज किसका? पॉलीसेक्राइड का। सबसे कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर किसकी? पॉलीसेक्राइड की। तो मैंने कहा पॉलीसेक्राइड जो है मेरे पास, पास है मोस्ट कॉम्प्लेक्स ये मेरे पास है मोस्ट कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट। सबसे सिंपल मोनोसेक्राइड और सबसे कॉम्प्लेक्स कौन सा? पॉलीसेक्राइड। अब बच्चे काम की बात यह कि हमारी एनसीईआरटी माता जो है, उस एनसीईआरटी माता ने सारी की सारी कहानी किसकी सुना रखी है? पॉलीसेक्राइड की। तो चलिए दोस्तों, हम भी बात किसके बारे में करते हैं? पॉलीसेक्राइड के बारे में। हमने अभी आपको बताया कि polysaccharide ten to thousands of monosaccharide unit से मिलके बनता है, लेकिन ये पॉलीसेक्राइड जो होता है, ये पॉलीसेक्राइड वाटर में इनसोल्यूबल होता है। वाटर में क्या होता है? इनसोल्यूबल होता है and not sweet in taste, और टेस्ट भी मीठा नहीं होता। अरे हमें पता है कि हमारे टेस्ट रिसेप्टर टेस्ट के बारे में कब बताएंगे? जब कोई केमिकल डिसॉल्व होगा, लेकिन ये तो डिसॉल्व होते ही नहीं, घुलते ही नहीं, तो हमें इनका टेस्ट भी पता नहीं चलता। तो हमने कहा कि polysaccharide insoluble in water and not sweet in taste, मतलब टेस्ट में स्वीट भी नहीं है। अरे जो टेस्ट में स्वीट नहीं होते उन्हें शुगर नहीं बोला जाता। तो ध्यान रखना, जब भी पॉलीसेक्राइड के बारे में बात करें तो they are not known as sugar, not known as sugar, इन्हें शुगर नहीं बोलते। तो अगर कोई कहे कि मोनोसेक्राइड एंड डाइसेक्राइड को शुगर बोलते हैं, आप कहोगे हाँ, क्योंकि वाटर में सोल्यूबल है एंड टेस्ट भी कैसा होता है? स्वीट। जब भी कोई कहे कि क्या पॉलीसेक्राइड जो है वो टेस्ट में स्वीट होते हैं, उन्हें शुगर बोल सकते हैं, आप कहोगे नहीं, पॉलीसेक्राइड को शुगर नहीं बोल सकते क्योंकि वो टेस्ट में स्वीट नहीं होते। इसका मतलब अगर स्टेटमेंट आए कि all carbohydrates are known as sugar, तो आप कहोगे नहीं, रॉन्ग स्टेटमेंट है। चलें आगे। अब हमने बोला जैसे आप लोगों से कि ये जो पॉलीसेक्राइड है, ये जो पॉलीसेक्राइड है, ये polysaccharide ten to thousands of monosaccharide unit से मिलकर बनते हैं। अरे हाँ कि ना? तो हमने बोला इनकी स्ट्रक्चर कैसी होती है? हमने बोला कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होती है, साइज भी कैसा होता है? बड़ा, लेकिन इनकी रिएक्टिविटी जो होती है वो रिएक्टिविटी होती है बहुत कम। अरे रिएक्टिविटी कम हुई तो इसका मतलब इनकी स्टेबिलिटी क्या हुई बेटा? बहुत बहुत ज्यादा स्टेबिलिटी हुई, बहुत बहुत ज्यादा। चले, तो इनकी स्ट्रक्चर कैसी थी? बहुत कॉम्प्लेक्स। चले, अब सवाल यह था कि एक पॉलीसेक्राइड को आप देखोगे तो एक पॉलीसेक्राइड के पास भी रिड्यूसिंग एंड होता है जिस पर फ्री एल्डिहाइड ग्रुप और कीटोन ग्रुप प्रेजेंट होता है। एक रिड्यूसिंग एंड होता है जिसके पास फ्री एल्डिहाइड ग्रुप और कीटोन ग्रुप क्या होता है बेटा? प्रेजेंट होता है। लेकिन वो रिड्यूसिंग एंड होता है वो केवल और केवल राइट साइड में प्रेजेंट होता है। मतलब किसी भी पॉलीसेक्राइड के पास कितने रिड्यूसिंग एंड? केवल और केवल एक। और कौन सी साइड होगा? आप कहोगे राइट साइड होगा। इसका मतलब राइट वाला एंड ही है जो कैसा एंड है? एक रिड्यूसिंग एंड है जो हर एक पॉलीसेक्राइड के पास प्रेजेंट होता है। चले भैया, बहुत प्यारी लाइन है ये, एनसीईआरटी की लाइन है। अब ध्यान रखना, पॉलीसेक्राइड की रिएक्टिविटी बहुत कम होती है, सोल्यूबल नहीं होते, ध्यान रखना, इसीलिए कभी भी बॉडी के फ्लूइड और बॉडी की ऑस्मोलरिटी को अफेक्ट नहीं करते, बॉडी की ऑस्मोलरिटी को अफेक्ट नहीं करते। सवाल था, सर आप हमें बताओगे क्या कि इन पॉलीसेक्राइड का क्या काम है, क्या फंक्शन है? हमने कहा पॉलीसेकेराइड के मेनली दो टाइप के फंक्शन है। पहला फंक्शन है स्ट्रक्चर फॉर्मेशन का एंड दूसरा ये स्टोर्ड फूड की फॉर्म में मिलते हैं। दूसरा किसकी फॉर्म में मिलते हैं? स्टोर्ड फूड की फॉर्म में। जैसे हम बात करके चले काइटिन, काइटिन जो है ये फंजाई की सेल वॉल का पार्ट है एंड आर्थ्रोपोड्स में एक्सोस्केलेटन का फॉर्मेशन करता है। सेल्यूलोज ये प्लांट की सेल वॉल का मेन पार्ट है। हेमीसेल्यूलोज ये भी प्लांट की सेल वॉल में प्रेजेंट होता है। पेप्टिडोग्लाइकेन, अरे यार पेप्टिडोग्लाइकेन जो होता है ये बैक्टीरियल सेल वॉल का पार्ट है। पेक्टिन याद करो जब आपने प्लांट में पढ़ा था calcium and magnesium pectate, that is pectin, जो कि मिडिल लैमेली का फॉर्मेशन करता है, इसी को तो बोलते हैं प्लांट सीमेंट। चले स्टोर्ड फूड, अरे एनिमल्स में स्टोर्ड फूड कौन सा है? ग्लाइकोजन। इसी तरह प्लांट में स्टोर्ड फूड क्या है? स्टार्च। कुछ प्लांट जैसे डहेलिया एंड आर्टिचोक जो थे उनकी रूट्स में स्टोर्ड फूड होता है, वो होता है इनुलिन। वो क्या होता है? इनुलिन। चले भैया, तो ये सारे के सारे किसके फंक्शन थे? पॉलीसेकेराइड के थे। अब सवाल था सर पॉलीसेकेराइड को कितने टाइप्स में क्लासिफाइड किया गया है? बड़े ध्यान से याद रखना। पॉलीसेकेराइड को दो टाइप में क्लासिफाइड किया गया, एक को होमो होमोपॉलीसेकेराइड एंड दूसरे को हिट्रो। याद रखो यार, यहां पे टर्म आई मेरे पास होमो, टर्म क्या आई दोस्तों? हमने बोला टर्म मेरे पास आई होमो, इसका मतलब होमो का मतलब होता है सेम, होमो का मतलब होता है सेम। यहां पे टर्म आई मेरे पास हिट्रो और हिट्रो का मतलब होता है डिफरेंट। हमने बोला ऐसा पॉलीसेकेराइड जो एक ही टाइप की मोनोसेकेराइड यूनिट से बना हो, एक ही टाइप की मोनोसेकेराइड यूनिट के रिपीटेशन से बना हो, उसे बोलते हैं होमोपॉलीसेकेराइड। और ऐसा पॉलीसेकेराइड जो मोर देन वन टाइप की मोनोसेकेराइड यूनिट के रिपीटेशन से बने, उसे क्या बोलते हैं बेटा? हिट्रोपॉलीसेकेराइड। हिट्रोपॉलीसेकेराइड। अपने पास कुछ एग्जांपल्स है, लाइक सेल्यूलोज हुआ, ग्लाइकोजन हुआ, स्टार्च हुआ, काइटिन हुआ, इनुलिन हुआ, ये सारे के सारे किसके एग्जांपल है? ये सारे के सारे होमोपॉलीसेकेराइड के एग्जांपल है। जब भी पूछे सर हिट्रो के भी एग्जांपल है, हमने कहा हाँ, हाइलुरोनिक एसिड हुआ, हेमीसेल्यूलोज हुआ, पेप्टिडोग्लाइकेन हुआ, पैक्टिन हुआ, हिपेरिन हुआ, अगार हुआ, जो कि कल्चर मीडियम बनाने में काम में लिया जाता है, ये सारे के सारे हिट्रोपॉलीसेकेराइड के एग्जाम्पल है। लेकिन दोस्तों एक बार फिर एनसीईआरटी ने आपकी राह आसान कर दी। एनसीईआरटी माता ने केवल और केवल होमोपॉलीसेकेराइड के बारे में बात करी है, हिट्रो के बारे में बात नहीं की। तो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट कौन सा हुआ? होमो। चलिए वन बाय वन करके बात करते हैं। होमोपॉलीसेकेराइड में सबसे पहले बात करते हैं सेल्यूलोज। सेल्यूलोज एक पॉलीसेकेराइड है, हाँ। ये सेल्यूलोज जो है ये एग्जैक्टली में बीटा डी ग्लूकोज का पॉलीमर है। किसका पॉलीमर है? बीटा डी ग्लूकोज का। इसमें लगभग 6000 ग्लूकोज यूनिट आपस में जुड़ी होती है। किसके द्वारा? ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड के द्वारा। और यहां पे जो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होता है उसमें लिंकेज कौन सी होती है? बीटा वन फोर लिंकेज। कौन सी होती है? Beta one four linkage. सवाल था सर सेल्यूलोज की स्ट्रक्चर कैसी है? बेटा सेल्यूलोज की स्ट्रक्चर जो है वो सेल्यूलोज है होता है वो अनब्रांच्ड होता है एंड स्ट्रेट चेन होती है। मतलब लगातार ग्लूकोज मॉलिक्यूल एक चेन में जुड़े भी जा रहे हैं और उनसे कोई ब्रांचेस भी साइड में नहीं निकल रही है। चले अब पूछेगा सेलुलोज सबसे ज्यादा अमाउंट में कहां प्रेजेंट? हमने बोला अबेंडेंटली देखना हो तो प्लांट की सेल वॉल में मिलेगा। जब भी कहे बताओ अर्थ पे प्रेजेंट, अर्थ पे present most abundant organic compound कौन सा, तो अर्थ पे present most abundant organic compound है वो भी कौन सा है? सेल्यूलोज। सवाल था सर सेल्यूलोज का काम क्या है? बेटा सेल्यूलोज जो था वो एग्जैक्टली में जो पेपर फॉर्मेशन करते हैं वो प्लांट की पल्प से करते हैं, प्लांट पल्प से पेपर का फॉर्मेशन करते हैं, वहां क्या था? सेल्यूलोज। हम कॉटन का यूज करते हैं, कॉटन भी क्या है? सेल्यूलोज। तो मैंने बोला यूजेस क्या था? Paper formation from plant pulp and cotton, वो सब क्या थे? सेल्यूलोज थे। अब सवाल था सर अगर सेल्यूलोज का मैं आयोडीन टेस्ट चेक करके देखूं, क्या चेक करके देखूं? आयोडीन टेस्ट, कि सेल्यूलोज आयोडीन के साथ कलर देगा कि नहीं देगा। तो ध्यान रखना सेल्यूलोज की straight chain, unbranched straight chain है, उससे कभी भी आयोडीन मॉलिक्यूल जुड़ नहीं सकते, इसलिए सेल्यूलोज का आयोडीन टेस्ट ऑलवेज नेगेटिव होता है। सेल्यूलोज का आयोडीन टेस्ट ऑलवेज नेगेटिव होता है। चले नेक्स्ट, दूसरा मेरे पास है ग्लाइकोजन। बेटा ग्लाइकोजन जो है ये हम एनिमल्स का स्टोर्ड फूड मटेरियल है। किसका स्टोर्ड फूड मटेरियल है? एनिमल का। लेकिन ये जो है ये बीटा डी ग्लूकोज, ये जो है ये अल्फा डी ग्लूकोज का पॉलीमर है, जबकि ये किसका था? बीटा डी ग्लूकोज का। ग्लाइकोजन किसका है? अल्फा डी ग्लूकोज का पॉलीमर है। अब ग्लाइकोजन में क्या होता है, जो ग्लूकोज यूनिट है वो सीधी चेन, स्ट्रेट चेन में भी जुड़ती जाती है और थोड़े थोड़े इंटरवल के बाद उससे साइड में ब्रांचेज भी निकलती रहती है। मतलब ऐसे स्ट्रेट चेन भी बढ़ती रहेगी और थोड़े थोड़े इंटरवल के बाद ऐसे ब्रांचेस भी निकलती रहेगी। तो हमने क्या बोला, इसकी स्ट्रक्चर कैसी? ब्रांच्ड एंड स्ट्रेट चेन, जो सीधी स्ट्रेट चेन में भी बढ़ रहा है और ब्रांचेस भी साइड से निकल रही है। किसका स्टोर्ड फूड है? हमने बोला स्टोर्ड फूड इन एनिमल्स है। सवाल था सर क्या ये ग्लाइकोजन है ये आयोडीन टेस्ट देता है? हमने कहा हां, क्योंकि आयोडीन जो है वो इस ग्लाइकोजन की ब्रांच्ड स्ट्रक्चर जो थी उससे जुड़ेगा और ये आयोडीन टेस्ट देगा। मतलब इसका आयोडीन टेस्ट कैसा आएगा? पॉजिटिव, और ये आयोडीन के साथ रेड कलर देता है। कैसा कलर देता है? ग्लाइकोजन रेड कलर देता है। किसके साथ? आयोडीन के साथ। नेक्स्ट, अगला मेरे पास है, वो अगला मेरे पास है स्टार्च। बेटा स्टार्च जो था, ये स्टार्च जो था ये भी अल्फा डी ग्लूकोज का पॉलीमर है। किसका पॉलीमर है? अल्फा डी ग्लूकोज का पॉलीमर है। और ये स्टार्च जो था ये प्लांट में स्टोर्ड फूड है। किसमें स्टोर्ड फूड है? प्लांट में। अब पूछेगा बताओ स्टार्च की स्ट्रक्चर कैसी? हमने बोला स्टार्च की स्ट्रक्चर है वो है सेकेंडरी हेलिकल स्ट्रक्चर। मतलब शुरू शुरू में स्टार्च में क्या होता, अल्फा डी ग्लूकोज यूनिट जो थी वो क्या थी, स्ट्रेट चेन में जुड़ गई थी। फिर धीरे धीरे उसमें मॉडिफिकेशन हुआ और मॉडिफिकेशन होके वो हेलिकली क्या हो गई, कोइल्ड हो गई। तो मैंने बोला इसकी क्या होगी, सेकेंडरी स्ट्रक्चर, या मैं कह दूं सेकेंडरी हेलिकल स्ट्रक्चर, या मैं कह दूं कैसी होगी, हमारे पास ये होगी सेकेंडरी हेलिकल स्ट्रक्चर। तो जब भी कोई कहे, कहे कि बताओ स्टार्च की स्ट्रक्चर कैसी, आप कहोगे सेकेंडरी हेलिकल स्ट्रक्चर। अब सवाल पूछेगा क्या आयोडीन टेस्ट देता है स्टार्च, आप कहोगे यस, क्योंकि स्टार्च की जो सेकेंडरी हेलिकल है उस हेलिकल, हेलिकल स्ट्रक्चर है, उस हेलिक्स के, के हेलिकल पार्ट में जाके आयोडीन मॉलिक्यूल जो थे वो हो गए ट्रैप। आयोडीन मॉलिक्यूल कहां जाके ट्रैप हो गए? Iodine molecules are trapped in the helical portion of, helical portion of starch. इसीलिए मैंने कहा इसका आयोडीन टेस्ट क्या आएगा? पॉजिटिव। अरे जब आयोडीन टेस्ट पॉजिटिव आएगा तो मतलब ये आयोडीन के साथ कलर देगा। सवाल था कैसा कलर, तो ध्यान रखना बेटा कि स्टार्च आयोडीन के साथ ब्लू कलर देता है, स्टार्च आयोडीन के साथ ब्लू कलर देता है, लेकिन ध्यान रखना सेल्यूलोज कोई कलर नहीं दे रहा था। चलो मैं आगे, आगे देखते हैं। अगली बात थी, अगला था काइटिन। बेटा जब भी बोले कि बताओ काइटिन किसका पॉलीमर, मैं कह दूं काइटिन जो है वो बीटा एन एसिटाइल ग्लूकोजेमिन का पॉलीमर। किसका polymer? Beta N acetyl glucosamine का पॉलीमर। सवाल था सर ये N acetyl, beta N acetyl glucosamine क्या है, ये बीटा एन एसिटाइल ग्लूकोजेमिन क्या है? हमने कहा ये मेरे पास एक मॉडिफाइड ग्लूकोज है, ये मेरे पास मॉडिफाइड ग्लूकोज कह दूं या मैं कह दूं मोनोसेकेराइड कह दूं, ये मेरे पास मॉडिफाइड ग्लूकोज और मॉडिफाइड मोनोसेकेराइड है जिसके रिपीटेशन से क्या बनता है? काइटिन। वो पूछेगा सर काइटिन में लिंकेज कौन सी? हमने बोला इसमें भी सेल्यूलोज की तरह बीटा वन फोर लिंकेज होती है। कैसे, कौन सी लिंकेज होती है? बीटा वन फोर लिंकेज होती है। बेटा मैंने बोला था सेल्यूलोज धरती पे मोस्ट अबेंडेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड है, लेकिन सेल्यूलोज के बाद second most abundant organic compound जो धरती पे है वो कौन सा है दोस्तों? वो है मेरे पास काइटिन। कौन सा है? काइटिन। हमने बोला था काइटिन जो है वो फंगस की सेल वॉल में अबेंडेंटली प्रेजेंट है एंड ऑर्थ्रोपोड्स के एक्सोस्केलेटन का फॉर्मेशन भी किससे होता है? काइटिन से होता है। किससे होता है? काइटिन से होता है। अंतिम मेरे पास पॉलीसेकेराइड था वो था इनुलिन। याद रखो भाई लोगों, ये इनुलिन जो है, ये इनुलिन एग्जैक्टली में बीटा फ्रक्टोज का पॉलीमर है। किसका पॉलीमर है? बीटा फ्रक्टोज का। और इसमें लिंकेज जो होती है वो होती है बीटा वन टू लिंकेज। ये जो मेरे पास इनुलिन है ये वाटर में सोल्यूबल होता है, वाटर में सोल्यूबल होता है। अगर कहे जनरल सवाल पूछे कि पॉलीसेकेराइड वाटर में सोल्यूबल कि इनसोल्यूबल, आप कहोगे इनसोल्यूबल। अगर कहे कि all polysaccharides are insoluble in water, तो बात क्या हो जाएगी? गलत, क्योंकि इनुलिन एक ऐसा पॉलीसेकेराइड था जो वाटर में सोल्यूबल था, लेकिन ये कभी भी बॉडी की मेटाबॉलिक एक्टिविटी में पार्टिसिपेट नहीं करता। इसका यूज करते हैं हम वो किडनी के फंक्शन को चेक करने में, या मैं कहूं जीएफआर को चेक करने में यूज करते हैं। किसका? इनुलिन का। चले यहां पे जाके पॉलीसेकेराइड that is carbohydrate वाला पोर्शन, खत्म। हम थोड़ा आगे मूव करते हैं। अगला पोर्शन मेरे पास आता है लिपिड्स का। बेटा अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था लिपिड जो है वो नॉन पॉलीमेरिक सबस्टेंस है, मतलब दे आर नॉट पॉलीमर, और लिपिड कभी भी वाटर में और पोलर सोलवेंट में घुलते नहीं है। सवाल था सर अगर हम क्लासिफिकेशन ऑफ लिपिड के बारे में बात करें तो बताओ ना लिपिड को कैसे क्लासिफाइड किया गया है। बेटा लिपिड को तीन टाइप में क्लासिफाइड किया गया है। सबसे पहले सिंपल लिपिड, दूसरी कंपाउंड और कॉन्जुगेट लिपिड, एंड तीसरी लिपिड डेरिवेटिव्स। लिपिड डेरिवेटिव्स। तो यहां पे सिंपल लिपिड के दो टाइप थे, true lipids and neutral lipid और न्यूट्रल लिपिड, एंड दूसरा था वैक्स। लेकिन एनसीईआरटी माता ने केवल और केवल किसके बारे में बात करी? ट्रू लिपिड और न्यूट्रल लिपिड के बारे में बात करी। इस तरह कंपाउंड लिपिड जो थी वो भी कई टाइप की थी, like phospholipid, glycolipid, lipoprotein and chromolipid. लेकिन हमारी एनसीईआरटी माता ने मेनली किसके बारे में बात करी है? फोस्फोलिपिड्स के बारे में बात करी है। सिमिलरली लिपिड डेरिवेटिव्स में भी दो चीजें हम देख सकते थे, एक देख सकते थे स्टीरॉइड्स के बारे में, दूसरा प्रोस्टोग्लैंडिन के बारे में। लेकिन हमारी माता एनसीईआरटी माता ने किसका डायग्राम बना के दिया है? कोलेस्ट्रॉल का बना के दिया है। उसको याद कर लेना, कोलेस्ट्रॉल क्या है? मोस्ट अबेंडेंट स्टीरॉइड है। जब भी कोलेस्ट्रॉल के बारे में पूछे ये कोलेस्ट्रॉल क्या है, तो याद रखना बॉडी में present most abundant steroid in the body. Body में मोस्ट अबेंडेंट स्टीरॉइड कौन सा है? आप कहोगे सर वो है कोलेस्ट्रॉल। चले हम वन बाय वन करके बात करते हैं। सबसे पहले कहानी शुरू करते हैं सिंपल लिपिड्स में, और सिंपल लिपिड्स में काउंट करें तो एक अकेला फैटी एसिड है, वो भी एक लिपिड को रिप्रेजेंट करता है। ग्लिसरॉल है, वो भी रिप्रेजेंट को, लिपिड को रिप्रेजेंट कर रहा है। मोनोग्लिसराइड भी लिपिड को, डाइग्लिसराइड भी लिपिड को, एंड ट्राइग्लिसराइड भी लिपिड को। लेकिन जब भी पूछे बताओ most common type of lipid किसको बोलोगे, तो हमने बोला मोस्ट कॉमन में काउंट करेंगे, वो करेंगे बेटा अपन ट्राइग्लिसराइड को। किसको रिप्रेजेंट करेंगे? ट्राइग्लिसराइड को। यहां पे ये ट्राइग्लिसराइड जो है ये एग्जैक्टली में एस्टर्स है। क्या है बेटा? एस्टर्स है। जब फैटी एसिड ग्लिसरॉल के साथ जुड़ता है तो क्या बनता है? एस्टर। वो ये अपने पास क्या था? ट्राइग्लिसराइड। सवाल था सर ट्राइग्लिसराइड बना कैसे? बेटा जब तीन फैटी एसिड जो थे उन्होंने एक ग्लिसरॉल, एक ग्लिसरॉल से रिएक्शन करी तो अपने पास तीन वाटर के मॉलिक्यूल बाहर निकले और जो कंपाउंड बना उसे क्या बोल दिया? ट्राइग्लिसराइड। क्या बोल दिया? ट्राइग्लिसराइड। सवाल था सर ये ग्लिसरॉल की स्ट्रक्चर कैसी होती है? बेटा एग्जैक्टली में ये जो स्ट्रक्चर हमने बनाई है ये अपने पास बनाई ग्लिसरॉल की। अब देखिए ग्लिसरॉल में तीन कार्बन की चेन है और हर एक कार्बन के पास एक अल्कोहल है, तो इसका केमिकल नाम क्या हुआ? इसका केमिकल नाम हुआ, इसका केमिकल नाम क्या हुआ? इसका केमिकल नाम हुआ ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन। अपने पास क्या हुआ? इसका काम हुआ ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन।
ये किसका नाम है? यही नाम है ग्लिसरॉल का। अब मतलब इस ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन की रिएक्शन हमने किससे करवाई? तीन फैटी एसिड से करवाई। सवाल था सर पहले तो ये बता दीजिए ये तीनों के तीनों फैटी एसिड सेम सेम होने चाहिए कि अलग अलग होने चाहिए? भाई ये तीनों के तीनों फैटी एसिड सेम सेम भी हो सकते हैं और अलग अलग भी हो सकते हैं। मतलब यहां पे मैं कहूं तो फैटी एसिड सेम और डिफरेंट हो सकते हैं, पहली बात। दूसरी बात थी सर ये फैटी एसिड है क्या? बेटे एक फैटी एसिड में यहां पे देखिएगा आप बड़े ध्यान से, स्क्रीन पे दिखाई भी आपको दे रहा होगा, स्क्रीन पे दिखाई भी दे रहा होगा, ये मेरे पास है alkyl group that is R one, और उसके लास्ट में क्या जुड़ गया? सीओएच ग्रुप, कार्बोक्सिल ग्रुप। इस तरह ये आर टू एल्किल ग्रुप है, उसके लास्ट में जुड़ गया सीओएच। ये मेरे पास alkyl group that is R three है, उसके लास्ट में क्या जुड़ गया? सीओएच ग्रुप। तो मैं कह दूं कि एक कार्बन की चेन होगी और उसके लास्ट में क्या जुड़ जाएगा? सीओओएच ग्रुप। अलग अलग साइज की कार्बन चेन होगी, इसीलिए फैटी एसिड भी क्या होंगे? अलग अलग। तो अब जब भी पूछे ये R one, R two, R three आपने तीन अलग अलग लिए, इसका मतलब आप क्या शो करना चाह रहे हो? मैं शो करना चाह रहा हूं ये कार्बन की चेन अलग अलग है, मतलब ये तीन अलग अलग फैटी एसिड मैंने लिए। अरे ये कार्बन की चेन कितनी बड़ी हो सकती है? मैंने बोला ये वन टू नाइनटीन कार्बन की चेन है। कितने कार्बन की चेन है? वन टू नाइनटीन कार्बन की चेन है। जब ये ग्लिसरॉल के साथ रिएक्शन करेगी तो हर एक फैटी एसिड जब अल्कोहल के साथ रिएक्शन करेगा तो एक वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा। तीन फैटी एसिड, तीन अल्कोहल, तो कितने वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकले? तीन। और ये जो कंपाउंड बन गया इसको ही बोल दिया ट्राइग्लिसराइड। यहां पे ध्यान रखना, जब एक फैटी एसिड एक अल्कोहल से रिएक्शन करेगा तो एक वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा और एक एस्टर बॉन्ड बनेगा। तो इस ट्राइग्लिसराइड में टोटल कितने एस्टर बॉन्ड? एक ये रहा, एक ये रहा और एक ये रहा। टोटल मिला के यहां पे थ्री एस्टर बॉन्ड्स प्रेजेंट है। चले अब सवाल था सर आपने बोला कि यहां पे फैटी एसिड की रिक्वायरमेंट होती है, अगर इन फैटी एसिड्स को हम ब्रॉडली क्लासिफाइड करें तो अपन कितने टाइप में क्लासिफाइड कर सकते हैं? भाई फैटी एसिड को <coughs> अगर ब्रॉडली क्लासिफाइड करना पड़े तो हम इन फैटी एसिड को टोटल मिला के दो टाइप में, दो टाइप में क्लासिफाइड कर सकते हैं। सवाल था सर दो टाइप कौन सा? बेटा पहले को अपन बोल देंगे, वो बोल देंगे सैचुरेटेड फैटी एसिड। पहले को क्या बोल देंगे? हमने बोला पहले को अपन बोल देंगे, वो बोल देंगे सैचुरेटेड फैटी एसिड। कौन सा फैटी एसिड बोल देंगे बेटा? Saturated fatty acid. एंड दूसरे को बोल देंगे unsaturated fatty acid. Saturated fatty acid को शॉर्ट में लिख दिया सफा, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड को शॉर्ट में लिख दिया उफा। सवाल था सर सैचुरेटेड फैटी एसिड कौन सा? बच्चे सैचुरेटेड फैटी एसिड उसको बोलते हैं जिस फैटी एसिड में, जिस फैटी एसिड में एक सिंगल जिस फैटी एसिड में कार्बन चेन में ओनली सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट हो उसे बोलते हैं सैचुरेटेड फैटी एसिड। और ऐसा फैटी एसिड जिसकी कार्बन चेन में सिंगल बॉन्ड के साथ साथ डबल और ट्रिपल बॉन्ड भी प्रेजेंट हो उसे बोलते हैं unsaturated fatty acid, that is UFA, that is UFA. चले भैया, तो कहने का मतलब ये था बेटा कि सैचुरेटेड फैटी एसिड जो है इनका सिंथेसिस हमारी बॉडी में होता है, मतलब हमें डाइट के थ्रू इन्हें लेने की जरूरत नहीं है, हम इसके लिए डाइट पे डिपेंड नहीं करते। लेकिन इन अनसैचुरेटेड फैटी एसिड का सिंथेसिस जनरली बॉडी में ये नहीं बनते, जनरली बॉडी में नहीं बनते, मतलब हम इनके लिए किस पे डिपेंड करते हैं, डाइट पे डिपेंड करते हैं। अब ये जो सैचुरेटेड फैटी एसिड है इनकी रिएक्टिविटी जो होती है वो होती है बहुत कम, मतलब स्टेबिलिटी बहुत ज्यादा। लेकिन अनसैचुरेटेड फैटी एसिड की रिएक्टिविटी जो होती है वो रिएक्टिविटी होती है ज्यादा, मतलब स्टेबिलिटी बहुत बहुत कम। ये जो सैचुरेटेड फैटी एसिड है बेटा ये बॉडी के लिए हार्मफुल है, मतलब इनकी वजह से ब्लड में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ता है, जिसकी वजह से हार्ट डिजीज होने के चांस ज्यादा होते हैं। जबकि अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है वो सेहत के लिए, बॉडी के लिए अच्छे होते हैं, क्योंकि वो ब्लड में कोलेस्ट्रॉल के लेवल को घटाते हैं, इसलिए हार्ट डिजीज होने के चांस भी क्या हो गए, बहुत कम। तो जब भी कहे बताओ कौन से सैचुरेटेड, कौन से फैटी एसिड वाली फैट हमें खानी चाहिए, सैचुरेटेड कि अनसैचुरेटेड, सफा वाली कि उफा वाली? आप कहोगे उफा वाली। क्यों? क्योंकि सफा वाली से क्या होगा, ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ेगा तो हार्ट डिजीज होने के चांस बढ़ेंगे, तो सफा मतलब धरती से सफा होने के चांस भी बढ़ जाएंगे। तो जब भी पापा कहे बताओ कौन सी फैट खाऊं जिसमें सफा ज्यादा कि उफा ज्यादा, तो आप पापा को बता देना कि पापा सफा वाली ज्यादा खाओगे फैट तो सफा होने के चांस भी क्या होंगे ज्यादा। तो सफा के बारे में बता देना, बापू सेहत के लिए ये तो हानिकारक है, और उफा के बारे में बता देना, बापू सेहत के लिए ये तो लाभदायक है। चले भैया अपना आगे। अब सवाल था कि सर फैटी एसिड का एग्जांपल बता सकते हो क्या? हमने कहा भाई साहब बिल्कुल बता सकते हैं। बच्चे यहां पे सैचुरेटेड फैटी एसिड का पहला एग्जांपल है पामिटिक एसिड, जिसमें टोटल 16 कार्बन है, मतलब 15 कार्बन की चेन और एक कार्बोक्सिल ग्रुप का, का तो टोटल कितने हुए 16 कार्बन। इसी तरह दूसरा स्टेरिक एसिड जिसमें कितने कार्बन है 18 कार्बन, मतलब 17 कार्बन की तो चेन और एक सीओएच ग्रुप का। तो ये जो कार्बन है ये किसके बारे में बोला हमने, बोला ये बात की है इंक्लूडिंग COOH ग्रुप, COH ग्रुप को इंक्लूड करके बात करी, मतलब मैंने जहां पे भी कार्बन के नंबर लिखे हैं वो इंक्लूडिंग COH ग्रुप लिखे हैं। चले 15 कार्बन की चेन और एक COH ग्रुप का, 17 कार्बन की चेन और एक COH ग्रुप का। चले वो पूछेगा अनसैचुरेटेड फैटी एसिड के कोई एग्जांपल है, हमने कहा भाई साहब बिल्कुल है। सबसे पहला एग्जांपल मेरे पास आता है ओलिक एसिड। बेटा ओलिक एसिड जो है उसमें 18 कार्बन है, लेकिन डबल बॉन्ड कितना है, एक, एक डबल बॉन्ड है और 18 कार्बन। अरे ऐसा फैटी एसिड जिसमें एक डबल बॉन्ड है उसको अपन बोलते हैं मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, मतलब म्यूफा। क्या बोलते हैं? म्यूफा। और ध्यान रखना ये म्यूफा वो थे जिनका सिंथेसिस बॉडी में होता है। अरे हाँ कि ना, तो मैंने बोला सिंथेसाइज बॉडी, ये बॉडी के द्वारा सिंथेसाइज होते हैं। लेकिन दूसरे आप बात करोगे लिनोलेइक एसिड, उसमें भी 18 कार्बन है, लेकिन डबल बॉन्ड कितने? दो। आप बात करोगे लिनोलेनिक एसिड, उसमें भी 18 कार्बन है, लेकिन डबल बॉन्ड कितने हैं? तीन। आप बात करोगे एरेकिडोनिक एसिड, उसमें टोटल मिला के 20 कार्बन है, लेकिन डबल बॉन्ड कितने हैं? हमने बोला यहां पे टोटल मिला के चार डबल बॉन्ड है। कितने डबल बॉन्ड है? चार। और हमारी एनसीईआरटी ने तो इसी के बारे में बात कर रखी है, that is arachidonic fatty acid, 20 carbon की चेन है और 20 कार्बन है टोटल, 19 कार्बन का तो आर ग्रुप और एक सीओएच ग्रुप, तो टोटल कितने कार्बन है? 20, और डबल बॉन्ड कितने? चार। तो जिसमें भी एक से ज्यादा डबल बॉन्ड थे उन्हें हमने बोल दिया पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड। और ध्यान रखना बेटा, इन पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड को बोल दिया प्यूफा, और इनका सिंथेसिस बॉडी में नहीं होता, तो हमने बोला not synthesised by body, not synthesised by body, इनका सिंथेसिस बॉडी में नहीं होता। तो हमें ऐसी डाइट लेनी चाहिए जिसमें प्यूफा खूब सारे हो, प्यूफा खूब सारे हो। ठीक है जी, हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब हमने क्या काम किया, लिपिड का क्लासिफिकेशन किया on the basis of melting point. ऐसी लिपिड जिसका मेल्टिंग पॉइंट होता है ज्यादा, जिसका मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होगा वो बेटा room temperature that is 25 degree centigrade पे सॉलिड होंगे। कैसे होंगे? सॉलिड। उनको हम बोल देंगे फैट। जैसे हम बात करके चले घी के बारे में, बटर के बारे में। लेकिन ऐसी फैट जिनका मेल्टिंग पॉइंट होगा कम, वो room temperature that is 25 degree centigrade पे क्या होंगे? लिक्विड। और वो उनको अपन क्या बोलते हैं? ऑयल्स। जैसे जिंजेली ऑयल, एग्जैक्टली मैं इसी के बारे में एनसीईआरटी ने बात की है। जिंजेली ऑयल, ये जो तिल खाते हैं that is तिल का तेल, that is तिल्ली का तेल, वो क्या अपने पास? Gingelly oil, mustard oil, sunflower oil, olive oil, ये सारे के सारे ऑयल्स है, क्योंकि इनका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? कम, और रूम टेम्परेचर पे ये लिक्विड फॉर्म में होता है। चले नेक्स्ट, अपने पास दूसरी आती है कंपाउंड लिपिड। सवाल था सर कंपाउंड लिपिड क्या होती है? बेटे कंपाउंड लिपिड का सबसे फेमस एग्जांपल अपने पास है, वो अपने पास है फॉस्फोलिपिड। क्या है? फॉस्फोलिपिड। ये फॉस्फोलिपिड बॉडी की मोस्ट अबंडेंट लिपिड है। एग्जैक्टली में कंपाउंड लिपिड के दो पार्ट होते हैं, एक तो होता है लिपिड पार्ट एंड दूसरा पार्ट होता है नॉन लिपिड पार्ट। एक तो पार्ट होता है लिपिड पार्ट, दूसरा होता है non lipid part. Lipid part कैसा हुआ? Hydrophobic, and non lipid part कैसा हुआ? वो हुआ हाइड्रोफिलिक। सवाल था अब बताओ फॉस्फोलिपिड बनी किससे? बेटा फॉस्फोलिपिड बनाने के लिए हमें दो फैटी एसिड चाहिए।
एक ग्लिसरॉल चाहिए, एक फॉस्फेट ग्रुप चाहिए जो कहां से आएगा, फॉस्फोरिक एसिड से आएगा, और एक नाइट्रोजन बेस चाहिए। इनसे ही मिलके क्या बनती है, एक फॉस्फोलिपिड। और फॉस्फोलिपिड ऐसी लिपिड है जिसके दो पार्ट है, एक हाइड्रोफोबिक एंड दूसरा हाइड्रोफिलिक। इसलिए फॉस्फोलिपिड एक एम्फीपैथिक मॉलिक्यूल है। कैसा मॉलिक्यूल है? एम्फीपैथिक। अब फॉस्फोलिपिड के कई सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, जैसे lecithin, cephalin, sphingolipid, lecithin, cephalin, sphingolipid. और मैं आपको बता दूं भाई लोगों कि ये जो मेरे पास है सीफेलिन एंड स्फिंगोलिपिड, ये किस में प्रेजेंट है? हमने बोला फाउंड इन न्यूरॉन्स, और मैं कह दूं सेंट्रल नर्वस सिस्टम। ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम और न्यूरॉन्स में प्रेजेंट होती है दोनों की दोनों। लेकिन एनसीईआरटी माता ने अगेन हमारा राह आसान कर दी। एनसीईआरटी माता ने केवल किसके बारे में बात करी? एनसीईआरटी माता ने केवल लेसिथिन के बारे में बात करी। और एनसीईआरटी कहती है ये लेसिथिन को बनाने के लिए हमें क्या चाहिए? बोला दो फैटी एसिड चाहिए, एक ग्लिसरॉल चाहिए, एक फॉस्फेट ग्रुप चाहिए जो कहां से आएगा, फॉस्फोरिक एसिड से, और एक कोलिन चाहिए। और ये कोलिन क्या है? यही तो मेरे पास है नाइट्रोजन बेस। इनसे मिलके बनती है कौन सी, कौन बनती है? लेसिथिन। और एनसीईआरटी माता ने बाकायदा लेसिथिन की स्ट्रक्चर भी बना के दे रखी है, उसको लर्न कर लेना। चले भैया, यस, लिपिड डेरिवेटिव्स में हमें क्या याद रखना है? केवल और केवल एक ही दिया था, दैट इज कोलेस्ट्रॉल, जो कि most abundant, most abundant steroid है, और उसकी स्ट्रक्चर भी एनसीईआरटी माता ने बना के दी है। चलिए अब हम बात करते हैं, वो बात करते हैं प्रोटीन्स के बारे में। बेटा मैंने पहले ही बोला था जब भी कोई प्रोटीन के बारे में बात करेगा तो सबसे पहले हम बताएंगे प्रोटीन किसका पॉलीमर है, अमाइनो एसिड का। लेकिन एक प्रोटीन को देखोगे तो उसमें कई सारे अलग अलग टाइप के अमाइनो एसिड है, इसलिए हमने बोला प्रोटीन किस कैसे पॉलीमर है, होमो की हिट्रो? आप कहोगे hetero polymer of amino acid, क्योंकि ये अलग अलग टाइप के अमाइनो एसिड से मिलके बनता है। शरीर की मोस्टली प्रोटीन ऐसी होती है जिनके पास क्या प्रेजेंट होता है, सल्फर ग्रुप प्रेजेंट होता है। क्या प्रेजेंट होता है? Sulphur group. अब सवाल था सर प्रोटीन किसका पॉलीमर है? हमने कहा अमाइनो एसिड का। और अमाइनो एसिड बहुत सारे अलग अलग टाइप के होते हैं, लेकिन केवल 20 टाइप के अमाइनो एसिड हैं जो कि प्रोटीन के सिंथेसिस में पार्टिसिपेट करते हैं। कितने टाइप के? 20 टाइप के अमाइनो एसिड। सवाल था सर अगर कोई हमसे कहे कि बताओ धरती पे कौन सी प्रोटीन अबेंडेंटली प्रेजेंट है, मैं कहूंगा धरती पे मोस्ट अबेंडेंट और बायोस्फीयर पे मोस्ट अबेंडेंट प्रोटीन है वो मेरे पास है रूबिस्को, राइबुलोज बिसफॉस्फेट कार्बोक्सिलेज ऑक्सीजिनेज, जो कि फोटोसिंथेसिस में यूज हो रही। अरे हाँ कि ना। जब भी पूछे कि एनिमल की बॉडी की मोस्ट अबेंडेंट प्रोटीन कौन सी है, हमने कहा कोलेजन प्रोटीन हमारी बॉडी की मोस्ट अबेंडेंट प्रोटीन है, कोलेजन प्रोटीन, या मैं कह दूं कोलेजन फाइबर्स जो टिश्यू में पड़े थे। चलें आगे। अब सवाल था सर आपने बोला प्रोटीन किसका पॉलीमर, मैंने बोला अमाइनो एसिड का। कितने अमाइनो एसिड प्रोटीन के फॉर्मेशन पार्टिसिपेट करते हैं? आपने कहा total 20 types of amino acid है जो प्रोटीन के फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट करते हैं। अब सवाल था सर एक अमाइनो एसिड की स्ट्रक्चर कैसी होती है? तो बेटा एनसीईआरटी माता कहती है कि amino acids are substituted methane, substituted methane. अब बड़े ध्यान से देखिएगा, ये मीथेन है, मीथेन भी एक कार्बन है और कार्बन से क्या, क्या जुड़े हुए हैं? चार हाइड्रोजन। अब वो कहता है कि सब्स्टिट्यूटेड मीथेन मतलब इस मीथेन का मॉडिफिकेशन हुआ होगा, इसके हाइड्रोजन जो था उस हाइड्रोजन को रिप्लेस किया गया होगा किसी ग्रुप के द्वारा। हमने बोला इसके इस वाले हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दिया सीओएच ग्रुप ने, इसके इस वाले हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दिया आर ग्रुप ने, इसके इस वाले हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दिया, वो रिप्लेस कर दिया बेटा NH2 group ने, और ये हाइड्रोजन ऐसे कैसे छोड़ दिया? तो हमने बोला जब इसके तीन हाइड्रोजन को तीन अलग अलग ग्रुप से रिप्लेस कर दिया तो अपने पास ये जो स्ट्रक्चर बनी इसी को अपन बोलते हैं बेटा अमाइनो एसिड। इसी स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं? Amino acid. इस अमाइनो एसिड में आप देखिएगा ये जो कार्बन आपको दिखाई दे रहा है, ये जो कार्बन आपको दिखाई दे रहा है, ये कार्बन को बोलते हैं अल्फा कार्बन। कौन सा कार्बन बोलते हैं? Alpha carbon. इस अल्फा कार्बन से जुड़े हुए चारों चारों ग्रुप क्या है? अलग अलग। इसलिए मैं कह दूँ कि अमाइनो एसिड का अल्फा कार्बन एक कायरेल कार्बन है। अल्फा कार्बन कैसा कार्बन है? कायरेल कार्बन है। चले अब अमाइनो एसिड जो था उसमें आर ग्रुप जो है वो अलग अलग अमाइनो एसिड में अलग अलग तरह का होता है। अलग अलग अमाइनो एसिड में क्या होता है? अलग अलग तरह का होता है। इसका मतलब कि ये आर ग्रुप है, ये मेरे पास कैसा है? ये मेरे पास है वेरिएबल। आर ग्रुप कैसा है? वेरिएबल। जो जो आर ग्रुप बदलेगा अमाइनो एसिड भी बदलता हुआ जाएगा। चले अब कुछ अमाइनो एसिड ऐसे थे जिसमें सीओएच ग्रुप एक से ज्यादा है, कुछ अमाइनो एसिड थे जिसमें NH2 group एक से ज्यादा है। मतलब अगर NH2 group की संख्या बदलेगी, COH group की संख्या बदलेगी, आर ग्रुप बदलेगा, तो उस केस में अमाइनो एसिड भी बदलेगा। तो मैं ये कह दूँ कि किसी भी अमाइनो एसिड की फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टी जो है वो mainly NH2 group, COH group and R group पे डिपेंड करती है। और ध्यान रखना glycine is only amino acid जिसमें आर ग्रुप एब्सेंट होता है, इसलिए ग्लाइसिन को बोलते हैं simplest amino acid and tryptophan जो था उसे बोलते हैं मोस्ट कॉम्प्लेक्स अमाइनो एसिड। चले आगे बढ़ते हैं। सवाल था सर मान लीजिए हमने अमाइनो एसिड दिया और उसको एसिडिक मीडियम में पटक दिया तो क्या होगा? अगर अमाइनो एसिड को एसिडिक मीडियम में पटकोगे तो अमाइनो एसिड पे चार्ज रहेगा, वो कैसा चार्ज रहेगा? पॉजिटिव चार्ज रहेगा, और इलेक्ट्रिक फील्ड में ये किधर जाएगा? पॉजिटिव चार्ज है तो ये जाएगा नेगेटिव की तरफ, that is towards the cathode. बोला सर अमाइनो एसिड को अगर हम एल्कालाइन मीडियम में पटक दें तो एल्कालाइन मीडियम में अमाइनो एसिड पे नेगेटिव चार्ज रहेगा। कैसा चार्ज रहेगा? नेगेटिव चार्ज रहेगा। मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड में वो जाएगा किधर? Towards the positive electrode, that is anode की तरफ मूव करेगा। अब हमने क्या काम किया, हमने एक ऐसा मीडियम तैयार किया ऐसा मीडियम तैयार किया जिस पर अमाइनो एसिड पर positive charge and negative charge दोनों साथ साथ रहे, positive charge and negative charge दोनों साथ साथ रहे। तो मैं कह दूँ कि पीएच की वो वैल्यू जिस पर अमाइनो एसिड पर पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज दोनों साथ साथ रहते हैं उसे बोलते हैं आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट और आइसो इलेक्ट्रिक पीएच। अरे जब एक पॉजिटिव चार्ज और एक नेगेटिव चार्ज दोनों एक दूसरे को कर देंगे कैंसिल, तो बताओ अमाइनो एसिड पे नेट चार्ज कैसा? जीरो। तो ध्यान रखना, जब अमाइनो एसिड पे नेट चार्ज जीरो होता है तो इस कंडीशन को बोलते हैं ज्वीटर आयन। तो जब भी कोई कहे ज्वीटर आयन कौन सी कंडीशन थी, तो आप कहोगे आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट पर जब अमाइनो एसिड पे नेट चार्ज कितना होता है जीरो, तो अमाइनो एसिड कभी भी इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई मूवमेंट नहीं करता, तो उसे क्या बोलते हैं ज्वीटर आयन। यह पहचान लेना कि zwitter ion, Z for zwitter ion, Z for zero charge. चले भैया अपन आगे नेक्स्ट। अब सवाल था सर स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन्स के बारे में बताइए। बेटा अगर हम बात करके चले केमिस्ट्री में, तो केमिस्ट्री जो थी उसमें टू, जब बात की जाती है तो केवल टू डी स्ट्रक्चर्स के बारे में बात करी जाती है। जब फिजिक्स पढ़ाते हैं तो फिजिक्स वाले सर थ्री डी के बारे में बात करते हैं, लेकिन बायोलॉजी में हमने प्रोटीन को टोटल मिला के फोर टाइप्स में डिफाइन किया है, दैट इज फोर डी के बारे में हम बात करने की कोशिश कर रहे हैं। बड़े ध्यान से देखना। प्रोटीन की सबसे पहली स्ट्रक्चर है one degree structure, that is primary structure. ध्यान रखना प्रोटीन की प्राइमरी स्ट्रक्चर लीनियर स्ट्रक्चर है और ये हाईली क्या है, अनस्टेबल, मतलब लीनियर स्ट्रक्चर होगी ऐसी। ये मेरे पास एन टर्मिनल, ये मेरे पास सी टर्मिनल और ये मेरे पास अमाइनो एसिड्स। ध्यान रखना एन टर्मिनल वो पार्ट था जहाँ से प्रोटीन की chain that is polypeptide chain बनना शुरू हुआ, एंड सी टर्मिनल वो पार्ट था जहाँ पे चेन क्या हुई, खत्म हुई। तो यहाँ पे अपन अपन देखें तो amino acid number one two three four five six seven, मतलब अगर लीनियर स्ट्रक्चर होगी तो उसका सबसे बड़ा फायदा यह था कि हम उसमें अमाइनो एसिड को इजीली काउंट कर सकते हैं, प्लस ये बता सकते हैं कि पहले नंबर पर कौन सा अमाइनो एसिड। मान लीजिए पहले नंबर पर अपने पास ए टाइप का अमाइनो एसिड था, बोला दूसरा कौन सा, हमने कहा जेड टाइप का अमाइनो एसिड, बोला तीसरा कौन सा, हमने कहा एक्स वाला, चौथा कौन सा, हमने कहा बी वाला, पांचवा कौन सा, हमने कहा डी वाला, छठा कौन सा, हमने कहा ये अगेन एक्स वाला, सातवां कौन सा, हमने कहा वाई वाला। तो अब हुआ क्या कि ये लीनियर स्ट्रक्चर हमें क्या बता रही है बेटा, लीनियर स्ट्रक्चर जो है ये हमें बता रही है, वो बता रही है सीक्वेंस ऑफ अमाइनो एसिड के बारे में बता रही है। लीनियर स्ट्रक्चर में हम इजीली प्रोटीन पर अमाइनो एसिड की सीक्वेंसिंग कर सकते हैं कि कौन सा अमाइनो एसिड कौन से नंबर पे है। चले, लेकिन ये क्या थी, हाईली अनस्टेबल। सवाल था सर ये बहुत ज्यादा अनस्टेबल थी तो ये मिलेगी कहां पे बेटा, एग्जैक्टली में राइबोसोम पे जो नई नई प्रोटीन बनती है उसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है, वन डिग्री, और वो हाईली अनस्टेबल है, वो थोड़ी ही देर में किसी दूसरी फॉर्म में क्या हो जाएगी, कन्वर्ट। दूसरी फॉर्म में किसमें, सेकेंडरी में चली जाएगी, टर्सरी में चली जाएगी, क्वाटरनरी में चली जाएगी। अब बात करते हैं secondary structure, that is two D structure.
या मैं कहूं टू डिग्री स्ट्रक्चर। बेटा secondary structure that is two degree structure कौन सी होती है? अरे टू डिग्री स्ट्रक्चर में क्या होता है कि प्रोटीन थ्रेड का छोटा सा पार्ट या तो अल्फा हेलिक्स में बदल जाता है या बीटा प्लेटेड सीट में बदल जाता है, तो उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं सेकेंडरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन और two degree structure of protein बोलते हैं। सवाल था सर इसका मतलब सेकेंडरी स्ट्रक्चर के कितने टाइप हुए? दो, एक तो अल्फा हेलिक्स और दूसरा बीटा प्लेटेड सीट। हाँ कि ना? हम सबसे पहले बात करते हैं अल्फा हेलिक्स के बारे में, बड़े ध्यान से देखना बेटा। ये मैंने बनाई है आपके सामने, ये अपने पास बनाई है अल्फा हेलिक्स। ध्यान रखना, हमारी जब भी आप सेकेंडरी स्ट्रक्चर में अल्फा हेलिक्स के बारे में बात करेंगे तो ध्यान रखना कि नेचर में केवल और केवल राइट हैंडेड हेलिक्स प्रेजेंट होती है। नेचर में केवल और केवल कैसी होती है? राइट हैंडेड हेलिक्स प्रेजेंट होती है। और ये अल्फा हेलिक्स जो थी इसकी हेलिकल स्ट्रक्चर होती है, वो किसकी वजह से होती है? Due to intramolecular, due to intramolecular, due to intramolecular H bonds. किसकी वजह से बेटा? हमने बोला ये होती है due to intramolecular H bonds की वजह से, due to intramolecular H bonds की वजह से। कौन से एच बॉन्ड्स है? हमने बोला हाइड्रोजन बॉन्ड है, कौन से? Intramolecular एच बॉन्ड्स। जब भी पूछे बताओ कौन से, हमने बोला intramolecular H bond. Intramolecular H bond की वजह से कौन सी होती है? इसकी अल्फा हेलिक्स की हेलिकल स्ट्रक्चर कौन सी वजह से? इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्ड की वजह से। सवाल पूछेगा अल्फा हेलिक्स में कितने टाइप के बॉन्ड? मैंने कहा दो टाइप के। अरे प्रोटीन है तो प्रोटीन में अमाइनो एसिड को जोड़ने के लिए कौन सा बॉन्ड चाहिए? पेप्टाइड बॉन्ड, और उसके साथ कौन सा है? इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्ड भी प्रेजेंट है। इसका एग्जांपल अल्फा क्रेटिन प्रोटीन। हमारे नाखून में, हमारे बालों में जो प्रोटीन है वो एग्जैक्टली में अल्फा क्रेटिन प्रोटीन है, जो एक अल्फा हेलिक्स का एग्जांपल है। दूसरा मेरे पास था बीटा प्लेटेड सीट। बेटा बीटा प्लेटेड सीट जो है इसकी स्ट्रक्चर जो होती है वो जिगजैग होती है और इसका फॉर्मेशन टू और मोर पॉलीपेप्टाइड चेन से होता है। किससे होता है? टू और मोर पॉलीपेप्टाइड चेन से मिलके बनती है कौन सी? Beta plated sheet. अब बीटा प्लेटेड सीट जो थी उसकी दो फॉर्म होती है, एक होती है पैरेलल स्ट्रक्चर एंड दूसरी होती है एंटी पैरेलल स्ट्रक्चर। सवाल था sir parallel and anti parallel में क्या डिफरेंस है? बेटा जब दोनों की दोनों पॉलीपेप्टाइड चेन के एन एन टर्मिनल एक तरफ हो और सी सी टर्मिनल दूसरी तरफ हो तो उसे बोलते हैं पैरेलल स्ट्रक्चर। और जब दोनों पॉलीपेप्टाइड चेन के एन एंड सी टर्मिनल जो थे वो मतलब अपोजिट डायरेक्शन में प्रेजेंट हो दोनों की दोनों पॉलीपेप्टाइड चेन, एक साइड एनसी दूसरी साइड एनसी, तो उसे क्या बोलते हैं? Anti parallel arrangement. अरे हाँ कि ना? तो ध्यान रखना कि यहां पे टू और मोर पॉलीपेप्टाइड चेन है और दोनों की दोनों पॉलीपेप्टाइड चेन किससे जुड़ी है? यहां पे जुड़ी है इंटरमोलिकुलर एच बॉन्ड से। किससे? इंटरमोलिकुलर एच बॉन्ड से। सवाल पूछेगा बताओ बीटा प्लेटेड सीट में कितने टाइप के बॉन्ड? अरे उतने ही टाइप के हैं जो कि किसमें थे? अल्फा हेलिक्स में थे। कौन से? एक तो पेप्टाइड बॉन्ड जो अमाइनो एसिड को जोड़ता है एंड दूसरा हाइड्रोजन बॉन्ड। लेकिन अल्फा हेलिक्स में इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्ड था और यहां पे कौन से? Intermolecular hydrogen bond.
अब वो पूछेगा पैरेलल स्ट्रक्चर की कोई एग्जांपल है? हमने कहा हाँ, बीटा केराटिन प्रोटीन। कौन सी है? बीटा क्रेटिन प्रोटीन। बेटा ये बीटा क्रेटिन प्रोटीन कहां पे प्रेजेंट है? बेटा ये जो स्केल्स होते हैं उन स्केल्स में, बर्ड्स के फेदर में कौन सी है? Beta keratin protein. और सिल्क के अंदर जो फाइब्रोइन प्रोटीन है वो फाइब्रोइन प्रोटीन कौन सी है? एंटी पैरेलल टाइप की है, जबकि बीटा केराटिन प्रोटीन कैसी है? पैरेलल टाइप की है। चले भैया अपना आगे नेक्स्ट, तीसरी मेरे पास है थ्री डिग्री स्ट्रक्चर। बच्चे ध्यान रखना, थ्री डिग्री स्ट्रक्चर जो थी इसमें प्रोटीन जो है वो हाईली कोइल्ड स्ट्रक्चर है एंड ग्लोबुलर स्ट्रक्चर है, पहली बात। और ये थ्री डी स्ट्रक्चर है, ये स्टेबल भी है लेकिन वाटर में सोल्यूबल भी है। अब पूछेगा थ्री डी स्ट्रक्चर कैसे बनी? बेटा एक प्रोटीन के धागे को ऐसे पकड़ लो और धागे को पकड़ के ऊपर से छोड़ दो। जब धागे को छोड़ोगे तो आप देखोगे वो धागा जो है वो अपने ऊपर ही कोइल्ड होगा कि नहीं होगा, और जब कोइल्ड होगा तो नीचे गिरेगा तो कुछ ऐसी स्ट्रक्चर बनेगी। तो मैं ये कह दूं कि जब एक प्रोटीन थ्रेड अपने आप ही कोइल्ड होता है, अपने ऊपर ही फोल्ड होता है, तो वो एक वुलन के बॉल की तरह की अपीयरेंस देता है और उसे क्या बोलते हैं? थ्री डिग्री स्ट्रक्चर। क्या बोलते हैं? Three degree structure. और ध्यान रखना हमारी बॉडी की मोस्टली प्रोटीन जो होती है उसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है? थ्री डिग्री स्ट्रक्चर, जो कि हाईली कोइल्ड है। और मैं ये कह दूं जब बॉडी की मोस्टली प्रोटीन की स्ट्रक्चर थ्री डिग्री है तो इसका मतलब बॉडी के मोस्टली एंजाइम्स है उनकी भी स्ट्रक्चर कैसी? थ्री डिग्री। और एंजाइम के बिना तो एक लिविंग सिस्टम में कोई भी बायोलॉजिकल एक्टिविटी नहीं हो सकती। इसलिए हमने बोला कि necessary for many biological activities of body कौन सी स्ट्रक्चर? आप कहोगे थ्री डिग्री स्ट्रक्चर। लेकिन सवाल था सर ये बताओ ये थ्री डिग्री स्ट्रक्चर है, ये हाईली कोइल्ड स्ट्रक्चर है, अब बताओ ये हाईली कोइल्ड क्यों हुई? अरे जितनी ज्यादा कोइलिंग होगी उसमें उतने ही अलग-अलग टाइप के क्या होंगे? बॉन्ड्स। एग्जैक्टली में थ्री डिग्री प्रोटीन में भी कई सारे बॉन्ड्स थे, लाइक यहां पे हाइड्रोजन बॉन्ड भी था, यहां पे वंडरवॉल फोर्स भी था, यहां पे हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन भी थी जो कि नॉन पोलर आर ग्रुप के बीच थी, यहां पे आयनिक बॉन्ड भी था जो कि N H three plus and C O minus के बीच था, यहां पेप्टाइड बॉन्ड भी था जो कि अमाइनो एसिड के बीच था, जो कि सबसे स्ट्रॉन्ग बॉन्ड था, यहां पे डाइसल्फाइड बॉन्ड भी था जो कि एक कोवलेंट बॉन्ड है। एंड पेप्टाइड बॉन्ड के बाद सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड कौन सा आता है बेटा? डाइसल्फाइड बॉन्ड ही आता है। चले ये हमने बात कर ली किसके बारे में? Three degree structure of protein के बारे में। चले अपन बात करते हैं four degree structure of protein, that is quaternary structure of protein. बेटा ऑल टाइप्स ऑफ प्रोटीन में जब भी कहें मोस्ट स्टेबल स्ट्रक्चर कौन सी, हमने कहा क्वाटरनरी स्ट्रक्चर। ये जो क्वाटरनरी स्ट्रक्चर है ये टू और मोर थ्री डिग्री प्रोटीन से मिलकर बनती है। जैसे हम बात करके चले इंसुलिन, इसका एग्जांपल क्या हुआ? इंसुलिन। इंसुलिन में दो पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, एक ए चेन एंड एक बी चेन। इसी तरह दूसरा एग्जांपल जो कि एनसीईआरटी में गिवन है वो मेरे पास है हीमोग्लोबिन। बेटा हीमोग्लोबिन जो है उसमें भी दो पॉलीपेप्टाइड चेन, दो प्रकार की पॉलीपेप्टाइड चेन होती है। दो प्रकार की मतलब टोटल कितनी, हमने बोला यहां पे फोर पॉलीपेप्टाइड चेन है।
कितनी? फोर पॉलीपेप्टाइड चेन है। दो तो अल्फा टाइप की एंड दो बीटा टाइप की चेन है। और एनसीईआरटी माता ने किसके बारे में बात करी है? हमने बोला एनसीईआरटी माता ने हीमोग्लोबिन के बारे में बात करी है। चले भैया, प्रोटीन यहां पे हुआ कंप्लीट। मैं अंतिम बायोमोलिक्यूल के बारे में बात करता हूं, दैट इज न्यूक्लिक एसिड। बच्चे न्यूक्लिक एसिड अपने पास दो टाइप के होते हैं। कितने टाइप के होते हैं? दो टाइप के। पहला मेरे पास अपने पास है डीएनए एंड दूसरा मेरे पास है उसको अपन ने बोल दिया आरएनए। ध्यान रखना ये दोनों के दोनों न्यूक्लिक एसिड, चाहे डीएनए रहे चाहे आरएनए रहे, ये दोनों के दोनों है क्या? हमने बोला ये दोनों के दोनों अपने पास है जेनेटिक मटेरियल। ये जेनेटिक मटेरियल की तरह काम करते हैं। किसकी तरह काम करते हैं? जेनेटिक मटेरियल की तरह। वो पूछेगा सर ये न्यूक्लिक एसिड जो है ये मैक्रोमोलिक्यूल है? हमने कहा हाँ। पॉलीमेरिक सब्सटेंस है? हमने कहा हाँ। बोला किसके पॉलीमर है? हमने बोला न्यूक्लियोटाइड के पॉलीमर है। वो बोला कि आप बताओ ना एक न्यूक्लियोटाइड कैसे बनता है? बेटा एक न्यूक्लियोटाइड में तीन चीजें होती है, एक तो पेंटोज शुगर होता है, एक नाइट्रोजन बेस होता है एंड एक फॉस्फेट ग्रुप होता है। इन तीनों से मिलके क्या बनता है? एक न्यूक्लियोटाइड मिलता है। कैसे? ये पेंटोज शुगर के कार्बन नंबर वन से जब नाइट्रोजन बेस जुड़ेगा, कौन से बॉन्ड से? ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से, तो इसको अपन बोलेंगे बेटा न्यूक्लियोसाइड। क्या बोलेंगे? न्यूक्लियोसाइड। और जब पेंटोज शुगर के पांचवें कार्बन से, इस मतलब इस न्यूक्लियोसाइड में पांचवें कार्बन से क्या जुड़ जाएगा? फॉस्फेट ग्रुप। कौन से बॉन्ड से? एस्टर बॉन्ड से, जो कि एक कोवलेंट बॉन्ड है। तो इन तीनों को मिला के क्या बोल देंगे? न्यूक्लियोटाइड। क्या बोल देंगे? न्यूक्लियोटाइड। तो मैं कह दूं न्यूक्लियोसाइड प्लस फॉस्फेट को क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोटाइड। जब भी पूछे बताओ न्यूक्लियोटाइड टोटल कितने टाइप के, तो ध्यान रखना न्यूक्लियोटाइड टोटल मिला के आठ टाइप के होते हैं। कितने टाइप के होते हैं? आठ टाइप के होते हैं। कैसे कैसे मैं थोड़ी देर में बात करूंगा, अब ध्यान से देखना। वो पूछेगा सर आप ये बताइए पेंटोज शुगर कौन सी होती है? बेटा डीएनए में जो पेंटोज शुगर है वो है डीऑक्सीराइबोज शुगर। कौन सी शुगर है? Deoxyribose sugar. जब भी पूछे आरएनए में कौन सी है, हमने बोला वो है beta ribose sugar, beta ribose sugar. ध्यान रखना डीएनए की डीऑक्सीराइबोज शुगर है ये मोर स्टेबल है as compare to ribose sugar of RNA, इसलिए डीएनए एक स्टेबल जेनेटिक मटेरियल है एज कंपेयर टू आरएनए। यहां पे नाइट्रोजन बेस भी प्रेजेंट होते हैं। नाइट्रोजन बेस दो टाइप के होते हैं, प्यूरिन एंड पायरिमिडीन। प्यूरिन में मेरे पास आता है adenine and guanine, adenine and guanine, and pyrimidine में मेरे पास आता है cytosine, uracil and thymine, cytosine, uracil and thymine. चले भैया बना के बड़े ध्यान से देखना, ये मेरे पास नाइट्रोजन बेस है, इसमें हेटेरोसाइक्लिक रिंग जो होती है वो होती है बेटा प्रेजेंट। कैसी रिंग प्रेजेंट है? हेटेरोसाइक्लिक रिंग प्रेजेंट होती है। अब सवाल था सर नाइट्रोजन बेस आपने बताया टोटल मिला के पांच, हमने कहा हाँ, लेकिन इन पांचों को देखोगे वो पूछेगा बताओ आरएनए में कौन से, किसमें आरएनए जो था उस आरएनए में कौन से। बेटा आरएनए में मेरे पास जो होता है वो अपने पास होता है ए दो हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है किसके साथ? यू के साथ, एंड जी तीन हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है किसके साथ? सी के साथ। मतलब आरएनए में कौन से थे? ए यू जी सी। अगर कोई कहे सर फिर डीएनए में कौन से, हमने बोला डीएनए में जब भी बात करोगे तो ए जो है वो दो हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है किसके साथ? टी के साथ, एंड जी जो था वो तीन हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है किसके साथ? सी के साथ। मतलब डीएनए में ए टी जी सी ये नाइट्रोजन बेस है। चले दूसरी बात, ये नाइट्रोजन बेस जो थे ये कौन सी शुगर से जुड़ेंगे? डीऑक्सीराइबोज से। डीऑक्सीराइबोज से चार अलग-अलग टाइप के नाइट्रोजन बेस जुड़ेंगे, तो चार अलग-अलग टाइप के न्यूक्लियोटाइड हो गए कि नहीं हो गए? किसके लिए? डीएनए के लिए। आरएनए में ये चार जो मेरे पास नाइट्रोजन बेस है ये किससे जुड़ेंगे? ये जुड़ेंगे राइबोज शुगर से। तो आरएनए के लिए न्यूक्लियोटाइड कितने टाइप के हो गए? चार टाइप के। चार टाइप के न्यूक्लियोटाइड आरएनए के लिए, चार टाइप के डीएनए के लिए, इसलिए टोटल न्यूक्लियोटाइड कितने टाइप के हो गए? आठ टाइप के हो गए। चलूं मैं आगे, अपन आगे बात करते हैं। अगला सवाल था सर हमने एनसीईआरटी पढ़ी तो एनसीईआरटी तो कहती है कि न्यूक्लिक एसिड जो है उसके पास वैरायटीज ऑफ सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स है, तो आप बताओ ना उसका कोई एक्सप्लेनेशन कि वो क्या कहना चाह रहा है। बेटा एग्जैक्टली इस बात को समझाने के लिए हम स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए के बारे में बात करते हैं। डीएनए की स्ट्रक्चर को बताने के लिए एक मॉडल आया जिसे बोलते हैं वाटसन क्रिक मॉडल, और इसे बोलते हैं डबल हेलिक्स मॉडल। इस डबल हेलिक्स मॉडल को दिया था वाटसन एंड क्रिक नाम के साइंटिस्ट ने। इस काम के लिए उन्हें 1962 में नोबेल प्राइज भी मिला था, और उन्होंने जो स्टडी की थी वो स्टडी की थी बी डीएनए पे। किस पे स्टडी की थी? बी डीएनए पे। ध्यान रखना मैं जितना भी डेटा डील कर रहा हूं वो किसके बारे में कर रहा हूं? बी डीएनए के बारे में। अब सवाल था सर इस बी डीएनए की सेकेंडरी स्ट्रक्चर का क्या कहना? बेटा इस मॉडल के हिसाब से अगर एक डबल स्ट्रैंड डीएनए को आप देखोगे तो उस डीएनए डबल स्ट्रैंडेड डीएनए को आप देखोगे तो उस डबल स्ट्रैंडेड डीएनए जो था उसके दोनों स्ट्रैंड जो थे वो एंटी पैरेलल होते हैं एंड एक दूसरे के क्या होते हैं बेटा? कॉम्प्लीमेंट्री। एंटी पैरेलल होते हैं एंड एक दूसरे के क्या होते हैं? कॉम्प्लीमेंट्री। पहली बात तो ये थी। और दूसरी बात कि दूसरी बात दूसरी बात वो कहेगा कि बताओ डीएनए की स्ट्रक्चर कैसी, तो ये बोले डीएनए की स्ट्रक्चर होती है हेलिकल। बोला डीएनए की हेलिकल स्ट्रक्चर कैसे बनी? बोला कि जब एक पॉलीपेप्टाइड चेन और जब एक स्ट्रैंड अपने ऊपर ही अपने ऊपर ही कोइल्ड हो गया या मैं कहूं फोल्ड हो गया तो उसने स्टेयरकेस लाइक अपीयरेंस दी। कैसी अपीयरेंस दी? स्टेयरकेस लाइक अपीयरेंस दी। तो इसीलिए हमने बोला कि जब उसने स्टेयरकेस लाइक अपीयरेंस दी तो हमने क्या कह दिया, यही थी हेलिकल स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए। सवाल था सर ये कहानी तो गोचपोच हो गई यार, कुछ डायग्राम से बताओ ना। चलो यार हम डायग्राम पे चलते हैं फिर जस्टिफाई करते हैं।
मैं पहले बात करता हूं एंटी पैरेलल का मतलब क्या था। हमने बोला ये मेरे पास डीएनए के दो स्ट्रैंड है, ये है फाइव प्राइम। फाइव प्राइम का मतलब, फाइव प्राइम का मतलब कि यहां पे फॉस्फेट ग्रुप है, ये है थ्री प्राइम, इसका मतलब यहां पे OH ग्रुप है। मतलब पेंटोज शुगर के सी नंबर थ्री पे कौन सा ग्रुप है, OH ग्रुप है। पेंटोज शुगर के फाइव नंबर कार्बन पे फ्री फॉस्फेट ग्रुप यहां पे प्रेजेंट है। अरे हाँ कि ना, हमने बोला एक स्ट्रैंड फाइव टू थ्री मूव कर रहा है और दूसरा क्या था, थ्री टू फाइव। आप देखिए यहां पे फाइव है, यहां पे थ्री, यहां पे थ्री है, यहां पे फाइव, तो दोनों एक दूसरे के क्या हुए, एंटी पैरेलल। क्या हुए, एंटी पैरेलल। एंड कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब क्या था बेटा, यहां पे फाइव टू थ्री चलो, टी था, टी का कॉम्प्लीमेंट्री क्या, ए था, ए का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है टी, जी था, जी का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है सी, यहां सी था, सी का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है जी, यहां टी था, टी का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है ए। मतलब, मतलब दोनों के दोनों स्ट्रैंड जो थे उस वो एंटी पैरेलल है और उन दोनों पे अगर आप देखोगे नाइट्रोजन बेस तो कॉम्प्लीमेंट्री नाइट्रोजन बेस प्रेजेंट है, ए का टी, जी का सी, इसी हिसाब से प्रेजेंट है। इसलिए मैंने बोला वो क्या था, वो एंटी पैरेलल थे and complementary to each other थे। अब ये हमने बनाई हेलिकल स्ट्रक्चर ऑफ बीडीएनए। अगर बीडीएनए को देखोगे तो ये बीडीएनए की हेलिकल स्ट्रक्चर है। हमने बोला ये हेलिकल स्ट्रक्चर किसकी तरह दिखाई देती है, स्टेयरकेस की तरह। किसकी तरह, स्टेयरकेस की तरह। तो हमने बोला इस हेलिकल स्ट्रक्चर को जब हमने देखा तो ये जो लाइन ड्रॉ की, इस लाइन पे हमें यहां पे क्या दिखाई दिया, ये ब्लू वाली थी पेंटोज शुगर और ये रेड वाली थी, ये थे फॉस्फेट ग्रुप। हमने बोला हेलिक्स की बैकबोन का फॉर्मेशन कितनी चीजों से हुआ, हमने कहा दो चीजों से, किससे, pentose sugar and phosphate group. तो हमने बोला they form backbone of helix. तो जब भी बोले बताओ हेलिक्स की बैकबोन कौन बनाता है, आप कहोगे pentose sugar and phosphate group backbone बनाते हैं। चले, लेकिन इस बैकबोन से लगभग 90 डिग्री पे लगभग परपेंडिकुलर प्रेजेंट होते कौन, नाइट्रोजन बेस। बोला बाहर की तरफ कि अंदर की तरफ, देखो ये लूप के अंदर है, इसलिए ध्यान रखना एनसीईआरटी कहती है कि almost perpendicular to backbone but face inside, किसके, नाइट्रोजन बेस के बारे में बात कर रहा है। सवाल था सर ये पूरी की पूरी हेलिकल स्ट्रक्चर है, आप बताओ एक हेलिक्स कहां पूरा होगा, हमने बोला यहां से लेके यहां तक का पार्ट एक हेलिक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब ये इंग्लिश में एट बन गया, जहां पे एट बन गया वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एक हेलिक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। और बी डीएनए में एक हेलिक्स की लेंथ होती है वो 34 एंगस्ट्रोम होती है। कितनी होती है, 34 एंगस्ट्रोम। और एक हेलिक्स में कितने नाइट्रोजन बेस, हमने बोला 10 पेयर्स, इस स्ट्रैंड में 10 और 10 इस स्ट्रैंड में, तो टोटल मिला के कितने नाइट्रोजन बेस, 20। तो मैंने कहा 10 पेयर हुए। चले मैं आगे। अब सवाल था कि अगर हम यहां पे देखें तो ये मेरे पास नाइट्रोजन बेस किसका फॉर्मेशन कर रहे हैं, हमने कहा अगर ये स्टेयरकेस है तो ये नाइट्रोजन बेस क्या बना रहे हैं, सीढ़ियां बना रहे हैं, दैट इज स्टेप्स। तो हमने बोला they form स्टेप्स। किसका फॉर्मेशन कर रहे हैं? स्टेप्स का। वो कहेगा अगर ये स्टेयर केस है और ये स्टेप बना रहे हैं तो बताओ इन दो स्टेप के बीच की डिस्टेंस कितनी होगी। हमने कहा पूरी हेलिक्स में कितने स्टेप्स? 10, उसकी लेंथ कितनी? थ्री थर्टी फोर एंगस्ट्रोम। तो इन दो स्टेप के बीच की कितनी हुई? 3.4 एंगस्ट्रोम। ये दो स्टेप के बीच, या मैं कहूँ दो एडजेसेंट नाइट्रोजन बेस पेयर के बीच की डिस्टेंस होती है 3 एंगस्ट्रोम। अब जब भी पूछे तो जब भी हम हेलिक्स को देखते हैं तो हर एक नाइट्रोजन बेस पे यह हेलिक्स 36 डिग्री का टर्न लेती है। कितने डिग्री का टर्न लेती है? 36 डिग्री का। तो वो कहेगा बताओ एक कंप्लीट टर्न ऑफ हेलिक्स कितना होगा। अरे एक नाइट्रोजन बेस पे कितने डिग्री का? 36 डिग्री का टर्न लेती है। तो बताओ पूरी हेलिक्स में कितने टर्न, कितने बेस? 10। तो 36 इंटू टेन, तो कितना टर्न हो गया? 36 डिग्री, 360 डिग्री का टर्न हो गया। एक नाइट्रोजन बेस पे 36 डिग्री, तो कंप्लीट टर्न ऑफ हेलिक्स 360 डिग्री का टर्न हो गया। एनसीईआरटी माता ने केवल इतनी सी बात कर रखी है, हमने ईच एंड एवरी लाइन को डिस्कस कर लिया है। अब अपन थोड़ा सा आगे मूव करते हैं, देखिएगा आगे हम कहानी सुनाते हैं दोस्तों आपको एंजाइम्स के बारे में। जब भी बोले एंजाइम क्या है, तो हमने बोला एंजाइम अपने पास है वो ऑर्गेनिक बायोकैटलिस्ट है, क्योंकि हमने आपको पहले बोला था कि मोस्टली एंजाइम क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं, और वो भी कौन सी? 3 डिग्री प्रोटीन। तो ये ऑर्गेनिक बायोकैटलिस्ट है जो वेलोसिटी ऑफ रिएक्शन को बढ़ाते हैं और रिएक्शन के बाद एज इट इज बचे रह जाते हैं, उनको ही क्या बोलते हैं? उन्हीं को बोलते हैं एंजाइम। मतलब एंजाइम कभी भी खुद रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करता, ये रिएक्शन को स्टार्ट नहीं करवाता, ये रिएक्शन के इक्विलिब्रियम को अफेक्ट नहीं करता, ये तो केवल रेट ऑफ रिएक्शन और वेलोसिटी ऑफ रिएक्शन को एनहेंस करने का, इंक्रीज करने का काम करता है। वो पूछेगा बताओ एंजाइम क्या होते हैं और इनका केमिकल नेचर क्या होता है, तो ध्यान रखना मोस्टली एंजाइम जो होते हैं वो प्रोटीन होते हैं, लेकिन कुछ एंजाइम ऐसे भी थे जो क्या होते हैं? आरएनए। तो एनसीईआरटी क्या कहती है कि all enzymes are protein except ribozyme, क्योंकि राइबोजाइम क्या है? आरएनए। वो कहेगा बात मान ली कि मोस्टली एंजाइम प्रोटीन है, कुछ एंजाइम क्या थे? आरएनए, पर मोस्टली तो प्रोटीन है। कौन सी प्रोटीन? अरे मोस्टली प्रोटीन 3 डिग्री प्रोटीन है। कौन सी प्रोटीन है? 3 डिग्री प्रोटीन है। वो कहेगा बताओ फास्टेस्ट एंजाइम कौन सा है। हमने कहा भैया फास्टेस्ट एंजाइम वो जो रेट ऑफ रिएक्शन में सबसे ज्यादा चेंज कर दे, और सबसे ज्यादा चेंज कौन करता है? बोला कार्बोनिक एनहाइड्रेज करता है, जिसको शॉर्ट में हम बोल देते हैं सीए। बोला क्या काम करता है बेटा? ये रिएक्शन CO2 एंड वाटर की रिएक्शन, CO2 एंड वाटर की रिएक्शन एक, एक फिजिकल प्रोसेस है। मतलब नॉर्मली देखोगे बाहर तो CO2 अपने आप पानी में घुल जाती है, चले, लेकिन हमारी बॉडी में ये केमिकल रिएक्शन है जो कि एंजाइम कंट्रोल कर रहा है। कौन? कार्बोनिक एनहाइड्रेज। अब बोला कि अगर इस कार्बोनिक एनहाइड्रेज की एब्सेंस में CO2 एंड H2O की रिएक्शन करवाऊं तो एक मिनट में तो हमने बोला एक मिनट में, हमने बोला बनने वाले मॉलिक्यूल्स के नंबर जो थे वो थे बहुत बहुत कम, बहुत बहुत कम, मतलब एक घंटे में ही लगभग 200 मॉलिक्यूल बन रहे थे। लेकिन जो ही हमने यहाँ पे कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम डाला तो हमारे पास एक सेकंड में, कितनी देर में, एक सेकंड में 6 लाख मॉलिक्यूल बन गए। किसके? कार्बोनिक एसिड के। बिना एंजाइम के एक घंटे में 200 मॉलिक्यूल, जब एंजाइम डाला तो एक सेकंड में 6 लाख मॉलिक्यूल। तो मैं ये कह दूँ कि ये कार्बोनिक एनहाइड्रेज जो था ये एक मिनट में इसकी रेट ऑफ रिएक्शन कितनी थी? एक मिनट में थी 36 मिलियन। मतलब इसने रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ा दिया कितने टाइम? 10 मिलियंस टाइम बढ़ाने का काम किया। इसीलिए हम इसको बोलते हैं फास्टेस्ट एंजाइम। चले भैया, सवाल था सर आप हमें बताइए कि ये जो कैटलिस्ट है, आपने बोला एंजाइम जो है वो ऑर्गेनिक बायोकैटलिस्ट है, ये कैटलिस्ट कितने टाइप के होते हैं? ये दो टाइप के होते हैं, एक होता है ऑर्गेनिक और एक, एक होता है इनऑर्गेनिक एंड दूसरा होता है ऑर्गेनिक। और ऑर्गेनिक में ये अपने पास क्या आते हैं? एंजाइम। बेटा इनऑर्गेनिक कैटलिस्ट जो होते हैं वो हाई टेम्परेचर पे काम करते हैं, लेकिन ऑर्गेनिक कैटलिस्ट है वो हाई टेम्परेचर पे टूट जाते हैं, मतलब वो एक नैरो रेंज ऑफ टेम्परेचर पे ही काम कर सकते हैं, लगभग 20 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड पे। पहली बात। दूसरा, ये जो इनऑर्गेनिक कैटलिस्ट है ये कभी भी लिविंग सेल में नहीं पाए जाते, जबकि ऑर्गेनिक कैटलिस्ट है ये लिविंग सेल में पाए जाते हैं। दूसरी बात। तीसरी बात, ये जो मेरे पास इनऑर्गेनिक कैटलिस्ट है इनकी वर्किंग एफिशिएंसी जो है वो बहुत कम है, मतलब ये बहुत धीरे धीरे काम करते हैं, जबकि ऑर्गेनिक कैटलिस्ट की वर्किंग एफिशिएंसी बहुत ज्यादा है, मतलब ये बहुत जल्दी जल्दी काम करते हैं। नेक्स्ट, ये इनऑर्गेनिक कैटलिस्ट है ये किसी भी रिएक्शन के लिए स्पेसिफिक नहीं होते, लेकिन एंजाइम जो है वो रिएक्शन के लिए स्पेसिफिक होते हैं। तो अगर कोई कहे कि organic catalyst that is enzymes कभी भी हाई टेम्परेचर पे काम नहीं कर सकते, तो आप कहोगे नहीं यार, इसके अपने पास कुछ एक्सेप्शन है। ऐसे ऑर्गेनिज्म जो गर्म पानी के झरनों में दैट इज हॉट स्प्रिंग्स में रहते हैं, वो लगभग 80 से 90 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पे रहते हैं और जिंदा रहते हैं। तो इसका मतलब उनकी बॉडी के एंजाइम 80 से 90 डिग्री सेंटीग्रेड पे काम कर रहे होते हैं। तो हमने बोला ऐसे ऑर्गेनिज्म जो हाई टेम्परेचर पे रहते हैं उन्हें बोलते हैं थर्मोफिलिक ऑर्गेनिज्म, और उन थर्मोफिलिक ऑर्गेनिज्म की बॉडी के एंजाइम जो होते हैं वो एक्टिव होते हैं। कौन से टेम्परेचर पे? हमने बोला active at 80 to 90 degree centigrade. इस टेम्परेचर पे भी क्या रहते हैं? एक्टिव, और इसीलिए वो क्या करते हैं? सर्वाइव करते हैं। चले भैया अपना आगे नेक्स्ट सवाल था, सर आप हमें बताइए स्ट्रक्चर ऑफ एंजाइम के बारे में। बेटे एक एंजाइम की स्ट्रक्चर को हमने देखा, तो एंजाइम की स्ट्रक्चर को देखे तो हमने बोला एंजाइम पे प्रेजेंट होती है एक एक्टिव साइट। कौन सी साइट दिखाई दे रही है साइट? एंजाइम पे प्रेजेंट इस साइट को बोलते हैं बेटा एक्टिव साइट। ये एक्टिव साइट जो है ये ऐसी पॉकेट्स है जो कि प्रोटीन की फोल्डिंग से बनी है। किसकी फोल्डिंग से बनी है? प्रोटीन की फोल्डिंग से बनी है। और एंजाइम में एक्टिव साइट वो जगह थी जहाँ सबस्ट्रेट जाके बाइंड होता है। जहां से क्या जाके बाइंड होता है? सबस्ट्रेट। ये सबस्ट्रेट जो था ये ऑलवेज कहां जाके बाइंड होगा? एक्टिव साइट पर। किस पे जाके बाइंड होगा? एक्टिव साइट पर। एंजाइम में एक्टिव साइट के अलावा अगर कोई साइट प्रेजेंट है तो उनको बोलते हैं एलोस्टेरिक साइट। तो जब भी बोले एलोस्टेरिक साइट कौन सी, तो मैंने कहा एक्टिव साइट के अलावा जो साइट है उनको क्या बोलते हैं? एलोस्टेरिक साइट। लेकिन एलोस्टेरिक साइट पे कभी भी सबस्ट्रेट बाइंड नहीं होता। तो जब भी बोले बताओ एंजाइम पे प्रेजेंट सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट को क्या बोलते हैं, आप कहोगे उसे बोलते हैं एक्टिव साइट। सवाल था सर आपने बोला एंजाइम पे एक्टिव साइट प्रेजेंट है और एक्टिव साइट ऐसे पॉकेट्स हैं जो किसकी वजह से बने? प्रोटीन की फोल्डिंग से बने और वहीं से जाके सबस्ट्रेट बाइंड होता है। अब बताओगे एंजाइम सबस्ट्रेट की बाइंडिंग कैसे होती है? हमने बोला ये एंजाइम था, ये क्या था? एंजाइम। और ये एस फोर क्या था? सबस्ट्रेट। ये सबस्ट्रेट गया और जाके कहां जुड़ गया? एंजाइम की एक्टिव साइट से जुड़ गया। अरे जब एक्टिव साइट से सबस्ट्रेट जुड़ा तो अपने पास बना E, that is enzyme substrate complex, enzyme substrate complex. अब एंजाइम जो था वो धीरे धीरे सबस्ट्रेट के बॉन्ड तोड़वाना शुरू करेगा, तो सबस्ट्रेट किसमें कन्वर्ट होने लगेगा? प्रोडक्ट में। मतलब क्या बनेगा? EP, that is enzyme product complex बनेगा। फिर जब सबस्ट्रेट पूरी तरह से प्रोडक्ट में टूट जाएगा तो एंजाइम अलग एंड प्रोडक्ट अलग। मैंने बोला था कि एंजाइम जैसा रिएक्शन से पहले था वैसा ही रिएक्शन से बाद भी रहेगा। ये केवल रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करने का काम करेगा, रिएक्शन के बाद अनचेंज्ड फॉर्म में बिल्कुल वैसा का वैसा बचा रहेगा और सबस्ट्रेट को किसमें कन्वर्ट कर देगा? प्रोडक्ट में। अब एक बात बताओ, अगर सबस्ट्रेट एंजाइम से नहीं जुड़ता तो क्या प्रोडक्ट बनता? आपको क्या नहीं बनता। मतलब सबस्ट्रेट का एंजाइम से जुड़ना जरूरी है, मतलब एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स का बनना जरूरी है, तभी प्रोडक्ट बनेगा, नहीं तो प्रोडक्ट का बनना पॉसिबल नहीं है। तो मैं कह दूं कि enzyme substrate complex is essential और नेसेसरी फॉर प्रोडक्ट फॉर्मेशन। तो हमने बोला ये क्या है? नेसेसरी फॉर प्रोडक्ट फॉर्मेशन। ये प्रोडक्ट के फॉर्मेशन के लिए क्या है? नेसेसरी है। चले भैया अब सवाल था सर आप एक बात बताइए कि आपने बोला एंजाइम रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ाने का काम करता है, अब बताओ ना एंजाइम रेट ऑफ रिएक्शन को कैसे बढ़ाता है? बेटा बड़े ध्यान से बात करते हैं। ये एक ग्राफ एनसीईआरटी माता ने दिया। एनसीईआरटी माता के इस ग्राफ को आप बड़े ध्यान से देखिएगा। यहां पे ये मेरे पास एनसीईआरटी माता ने जो बनाया वो यहां पे ये मेरे पास है सबस्ट्रेट। ये मेरे पास क्या है बेटा? सबस्ट्रेट है। अब कोई भी सबस्ट्रेट रहे उसके पास अपनी कुछ ना कुछ पोटेंशियल एनर्जी होती है। हमने बोला इस सबस्ट्रेट के पास मान पचास किलो कैलोरी की एनर्जी है। कितनी एनर्जी है? पचास किलो कैलोरी की एनर्जी है। चले अब आपने देखा ये सबस्ट्रेट की एनर्जी है पचास किलो कैलोरी और हमने बोला एंजाइम की अब एब्सेंस में अगर सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में बदलना है तो इस ट्रांजिशन स्टेज में जाना पड़ेगा। किसमें जाना पड़ेगा? ट्रांजिशन स्टेज में। मान लो इस ट्रांजिशन स्टेज में जाने के लिए एनर्जी कितनी चाहिए? हमने बोला चाहिए 100 किलो कैलोरी एनर्जी चाहिए। कितने किलो कैलोरी एनर्जी चाहिए? हमने बोला लगभग 100 किलो कैलोरी एनर्जी चाहिए, तब ये सबस्ट्रेट रिएक्शन करके ट्रांजिशन स्टेज में जाएंगे, और जब ट्रांजिशन स्टेज में जाएंगे तभी ये पी फोर प्रोडक्ट बनेगा। क्या बनेगा? पी फोर प्रोडक्ट बनेगा। चले भैया अपना आगे, हाँ कि ना? तो हमने बोला कि यार अगर सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में बदलना है, ये सबस्ट्रेट ये चाहता है मैं प्रोडक्ट में बदलूं, तो उसका ट्रांजिशन स्टेज में जाना जरूरी है, और ट्रांजिशन स्टेज में जाने के लिए एनर्जी कितनी करनी पड़ेगी? 100। लेकिन ये तो बेचारे फक्कड़ बाबा जी, इनके पास तो 50 किलो कैलोरी है, तो ये क्या काम करेंगे? ये बाहर से किसी एक्सटर्नल सोर्स से एनर्जी लेंगे। किससे एनर्जी लेंगे? किसी एक्सटर्नल सोर्स से, मतलब बाहर से एनर्जी लेंगे। तो हमने बोला इन्होंने बाहर से एनर्जी ली, बाहर से एनर्जी ली, कितनी ली? हमने बोला इन्होंने एक्सटर्नल एनर्जी ली। कितनी ली? हमने बोला 50 किलो कैलोरी ली, और 50 लेते ही कितनी हो गई? 100, क्योंकि मिनिमम 100 चाहिए। 100 से 110, 120, 130 कितनी कर लो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मिनिमम 100 तो चाहिए। और जो ही 100 पूरी हुई, जो ही कितनी पूरी हुई? 100, तुरंत के तुरंत ट्रांजिशन स्टेट आई और सबस्ट्रेट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना शुरू हो गया। तो हमने बोला इसने बाहर से कितनी एनर्जी ली? बोला 50 ली, 50 खुद थी, 50 ली, 100 हो गई, हो गई कि नहीं हो गई? अब बड़े ध्यान से देखना, तो वो मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी, वो मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी जो किसी भी रिएक्शन को शुरू करने के लिए जरूरी होता है, उस minimum amount of external energy को ही बोलते हैं अपन एक्टिवेशन एनर्जी। क्या बोलते हैं? Activation energy. तो एंजाइम की एब्सेंस में मैंने बोला विदाउट एंजाइम जो एक्टिवेशन एनर्जी आ रही थी, वो एक्टिवेशन एनर्जी हमने बोला ये ब्लू वाली आ रही थी, जिसका अमाउंट क्या था बेटा? हमने बोला जिसका अमाउंट जो था वो अमाउंट था ज्यादा। चले, that is 50 था। अब क्या हुआ, इस दूसरे वाले ग्राफ में, गुलाबी वाले ग्राफ में देखना, यहां पे एंजाइम है प्रेजेंट, और हमने बोला जब एंजाइम डाला तो एंजाइम ने क्या काम कर दिया? एंजाइम बोला कि भाई साहब तुम्हें अब 100 एनर्जी की व्यवस्था करने की जरूरत नहीं है, मैं टारगेट तुम्हारा थोड़ा कम कर देता हूं। क्या मान लीजिए उसने टारगेट कर दिया कि भैया तुम्हें यहां पे 80 किलो कैलोरी अगर कर लोगे, अगर तुम 80 किलो कैलोरी एनर्जी कर लोगे तो ही तुम्हारे पास कौन सी स्टेज आ जाएगी? टी डॉट एस का मतलब ट्रांजिशन स्टेज आ जाएगी, और वही प्रोडक्ट बन जाएगा जो पहले बना था, वो पहले बना था। तो हमने बोला पहले एनर्जी कितनी थी? 50, करनी थी 100। मान लीजिए मेरे पास, मेरे पास 1000 सबस्ट्रेट के मॉलिक्यूल थे। अब वो 1000 सबस्ट्रेट के मॉलिक्यूल, हर कोई ये चाह रहा था कि रिएक्शन में पार्टिसिपेट करे, लेकिन 100 एनर्जी पूरी नहीं कर पा रहे थे। केवल कुछ सबस्ट्रेट ही थे जो 100 एनर्जी पूरी कर पा रहे थे, और जो 100 एनर्जी पूरी कर पा रहे थे वो प्रोडक्ट में बदल रहे थे। लेकिन जो ही एनर्जी का क्राइटेरिया एंजाइम ने घटा के कितना करा? 80।
अब देखो अब कंडीशन क्या आ गई, बोलो भाई साहब अब कंडीशन ये आ गई कि इस सबस्ट्रेट को अगर प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना है तो कितनी एनर्जी की व्यवस्था करनी पड़ेगी। आप कहोगे सर अगर सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में कन्वर्ट करना है तो एक्सटर्नल एनर्जी जो यहां पे चाहिए वो केवल और केवल 30 किलो कैलोरी चाहिए। कितनी चाहिए? 30 किलो कैलोरी। पहले कितनी थी? 50। हमने बोला वो minimum amount of external energy जो रिएक्शन को शुरू करने के लिए चाहिए उसे बोलते हैं एक्टिवेशन एनर्जी। मतलब पहले एक्टिवेशन एनर्जी कितनी थी? 50। अब एक्टिवेशन एनर्जी की कितनी की जरूरत पड़ रही है? हमने बोला 30 की जरूरत पड़ रही है। अरे जब 50 की जरूरत थी मतलब 100 पूरा करने के लिए थोड़े सबस्ट्रेट के मॉलिक्यूल रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे थे, अब एनर्जी की कम की जरूरत है तो ज्यादा सबस्ट्रेट के मॉलिक्यूल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। बोलो करेंगे कि नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे। तो अब कितनी एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए? हमने बोला अब एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए इतनी। आप दोनों लाइन को, इस ब्लैक वाली को और ब्लू वाली को मैच कर लो, बताओ कौन सी केस में ज्यादा एक्टिवेशन एनर्जी की जरूरत थी? आप कहोगे एंजाइम के बिना ज्यादा एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए थी और एंजाइम की प्रेजेंस में कम एक्टिवेशन एनर्जी की जरूरत थी। तो मैं ये कह दूं कि एंजाइम ने क्या काम किया? एंजाइम ने एक्टिवेशन एनर्जी को घटा दिया। एंजाइम ने क्या कर दिया? हमने बोला एंजाइम ने एक्टिवेशन एनर्जी जो थी उस एक्टिवेशन एनर्जी को घटा दिया, जिससे रिएक्शन में पार्टिसिपेट करने वाले सबस्ट्रेट के मॉलिक्यूल्स थे उनके नंबर बढ़ गए। अरे जब ज्यादा सबस्ट्रेट रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे तो यूनिट टाइम में बनने वाले प्रोडक्ट के नंबर भी क्या होंगे? ज्यादा, मतलब रेट ऑफ रिएक्शन भी क्या हो जाएगा? ज्यादा। चले सवाल पूछेगा, बताओ एक्टिवेशन एनर्जी क्या होता है? तो हमने बोला वो minimum amount of external energy जो किसी भी रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए एसेंशियल है उसे ही क्या बोलते हैं? एक्टिवेशन एनर्जी। तो पता चल गया कि एंजाइम एक्टिवेशन एनर्जी को तो घटाते हैं एंड रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ाते हैं। चले भैया अपना आगे अगला सवाल था, सर आप मेरे को बताइए कौन कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो एंजाइमेटिक एक्टिविटी को अफेक्ट करते हैं। चलिए भैया हम बात करते हैं। बच्चे जब भी कोई पूछे बताओ कौन कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो एंजाइमेटिक एक्टिविटी को अफेक्ट करते हैं, तो सबसे पहला आता है पीएच। एग्जैक्टली में हर एक एंजाइम के लिए एक स्पेसिफिक पीएच होती है जिसपे वो एंजाइम अपनी मैक्सिमम एक्टिविटी शो करता है। हर एक एंजाइम के लिए स्पेसिफिक पीएच होती है जिसपे एंजाइम मैक्सिमम एक्टिविटी शो करता है। हमने देखा कि एंजाइम की मैक्सिमम एक्टिविटी जो यहां पे है वो मैक्सिमम एक्टिविटी जो है वो कौन सी पीएच पे? इस पीएच पे है। और पीएच की वो वैल्यू जिस पे एंजाइम की एक्टिविटी मैक्सिमम होती है उसे बोलते हैं ऑप्टिमम पीएच। क्या बोलते हैं? Optimum pH. वो बोला सर अगर पीएच की वैल्यू ऑप्टिमम पीएच से ज्यादा हो तो बेटा ऑप्टिमम पीएच से ज्यादा होगी तो भी एंजाइमेटिक एक्टिविटी क्या होगी? एंजाइमेटिक एक्टिविटी जो थी वो घटेगी। और अगर पीएच की वैल्यू ऑप्टिमम पीएच से कम होगी उस केस में भी याद रखना बच्चे एंजाइमेटिक एक्टिविटी घटेगी। मतलब हर एक एंजाइम के लिए एक उपयुक्त एक ऑप्टिमम पीएच होती है जिसपे वो मैक्सिमम एक्टिविटी शो करता है, और जिस पीएच पे मैक्सिमम एक्टिविटी शो करेगा उसे उस एंजाइम की क्या बोलेंगे, ऑप्टिमम पीएच। जैसे ट्रिप्सिन भी प्रोटीन का डाइजेशन करता है लेकिन वो स्मॉल इंटेस्टाइन में अबाउट 8 पीएच पे काम करता है। पेप्सिन भी प्रोटीन का डाइजेशन करता है लेकिन वो स्टमक में अबाउट 2 पीएच पे काम करता है। तो बताओ सेम सबस्ट्रेट पे काम कर रहे हैं लेकिन दोनों की favourable condition that is pH की वैल्यू जो है ऑप्टिमम पीएच है वो क्या है, अलग अलग। दूसरा फैक्टर था टेम्परेचर। अगर बच्चे बात करके चले तो हर एक एंजाइम को काम करने के लिए एक ऑप्टिमम टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होती है। ऑप्टिमम टेम्परेचर कौन सा टेम्परेचर, जिस पे एंजाइम की एक्टिविटी क्या हो, मैक्सिमम। तो यहाँ पे देखना ये मेरे पास कंडीशन थी जहाँ पे थी maximum activity. Maximum activity show करी किस टेम्परेचर पे, ऑप्टिमम टेम्परेचर पे। सवाल था सर अगर ऑप्टिमम टेम्परेचर से ज्यादा टेम्परेचर कर दे तो क्या होगा? बेटा ऑप्टिमम टेम्परेचर से ज्यादा टेम्परेचर करोगे तो एंजाइम 3 डिग्री प्रोटीन्स था, 3 डिग्री प्रोटीन्स के बॉन्ड टूटने लगेंगे, मतलब प्रोटीन का क्या हो जाएगा, डीनेचुरेशन। तो मैंने बोला क्या होगा, डीनेचुरेशन, इस वजह से एंजाइमेटिक एक्टिविटी डिक्रीज होगी। लेकिन अगर ऑप्टिमम पीएच से कम टेम्परेचर करोगे तो धीरे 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 वो जो एंजाइम्स थे वो इनएक्टिव होने लगेंगे। क्या होने लगेंगे, इनएक्टिव, क्योंकि एंजाइम को काम करने के लिए भी कुछ ना कुछ टेम्परेचर चाहिए। जो जो टेम्परेचर घटाओगे एंजाइम इनएक्टिव होने लगेंगे। मतलब एंजाइम तो कुंभकर्ण है, अगर उनको टेम्परेचर दोगे तो धीरे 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 जागेंगे और सबसे ज्यादा अलर्ट कब रहेंगे, ऑप्टिमम पीएच पे, जब उसकी एक्टिविटी होगी सबसे ज्यादा। ऑप्टिमम से ज्यादा टेम्परेचर किया तो एंजाइम टूट जाएँगे, और अगर ऑप्टिमम से कम करोगे तो अलर्टनेस घटती हुई जाएगी, वो कुंभकर्ण की औलाद दोबारा से सो जाएगा। तो मैंने बोला इस पर भी एंजाइमेटिक एक्टिविटी क्या होगी, वो घटेगी। अब टेम्परेचर से एक रिलेटेड है थंब रूल। थंब रूल जो था उसके हिसाब से Q10 की वैल्यू जो होती वो होती 2। सवाल था सर Q10 क्या है? बेटा थंब रूल के हिसाब से Q10 एक टेम्परेचर कोफिशिएंट है। वो कह रहा है हर 10 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ाने पर एंजाइम की एक्टिविटी या रेट ऑफ रिएक्शन पहले वाले से डबल हो जाएगा, और हर 10 डिग्री टेम्परेचर घटाने पर वो पहले वाले से one by half that is आधा हो जाएगा। तो मतलब 10 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर में चेंज करोगे तो वेलोसिटी ऑफ रिएक्शन में चेंज होगा, वो दो के मल्टीप्लीकेशन में होगा, एक दो टाइम इंक्रीज होगा, एक one by two time decrease होगा। इसी को बोलते हैं thumb rule, that is Q ten की वैल्यू कितनी हुई, 2 हुई, मतलब चेंज जो देखने को मिलेगा वो दो के मल्टीप्लीकेशन में और दो के डिवाइडेशन में, दैट इज डिवीजन में देखने को मिलेगा। चले भैया अपना आगे नेक्स्ट, अगला मेरे पास है concentration of substrate. Concentration of substrate, हमने बोला इनिशियली जब हम सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन बढ़ाते हैं तो वेलोसिटी ऑफ रिएक्शन बढ़ता है, लेकिन एक fix concentration that is S concentration पे जाके वेलोसिटी ऑफ रिएक्शन हो जाता है कांस्टेंट, उसी को अपने बोल दिया वी मैक्सिमम। वी मैक्सिमम बोला कि सर वी मैक्सिमम क्यों हुआ? क्योंकि जब वी मैक्सिमम मिला that is velocity of reaction हो गया कांस्टेंट, वो वो पॉइंट था जब सारे के सारे एंजाइम से सबस्ट्रेट जुड़ चुके थे, means all enzymes are saturated with substrate. वहां पे जाके क्या हो गया, हमें वी मैक्सिमम मिल गया, अब वो हो गया कांस्टेंट। अब हमने एक खुराफात किया, क्या किया हमने बोला वी मैक्सिमम के लिए सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन कितनी होनी चाहिए, बोला एस होनी चाहिए। तो बताओ इस वी मैक्सिमम की आधी वेलोसिटी प्राप्त करने के लिए, मान लीजिए इस वी मैक्सिमम की वैल्यू है 100, तो वी मैक्सिमम का आधा दैट इज 50 वेलोसिटी के लिए सबस्ट्रेट की कितनी कंसंट्रेशन चाहिए। तो हमने कैलकुलेट किया और हमने बोला सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन चाहिए, उसको बोलते हैं के एम। तो एक सवाल पूछा जाता है कि what is the meaning of K M, तो मैं कह दूं के एम सबस्ट्रेट की वो कंसंट्रेशन है जिस पर velocity of reaction V maximum का क्या होता है, हाफ होता है, हाफ ऑफ वी मैक्सिमम मिलता है, उसको क्या बोलते हैं के एम, उसको क्या बोलते हैं के एम। चले भैया अपन आगे नेक्स्ट सवाल था सर इनहिबिटर्स की क्या कहानी थी। बेटा इनहिबिटर क्या होते हैं? इनहिबिटर वो केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं जो किसी भी एंजाइम कैटलाइज्ड रिएक्शन की वेलोसिटी को घटा देते हैं, और मैं कह दूं एंजाइमेटिक एक्टिविटी को घटा देते हैं। अब ये जो इनहिबिटर्स जो होते हैं अपने पास, ये इनहिबिटर्स कई टाइप के होते हैं, that is competitive inhibitor, non competitive inhibitor, allosteric modulation. लेकिन मैं यहां पे केवल दो के बारे में बात करके जाऊंगा, कॉम्पिटिटिव एंड नॉन कॉम्पिटिटिव। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं competitive inhibitor that is CI के बारे में, बड़े ध्यान से देखना बेटा। ये मेरे पास एक एंजाइम है और ये एंजाइम की एक्टिव साइट है। मैं पहले ही बता चुका हूं एक्टिव साइट वो साइट थी जहां पे जाके बाइंड होता है सबस्ट्रेट। हमने बोला ये एस फॉर सबस्ट्रेट और ये जो पिंक वाला है ये मेरे पास है CI that is competitive inhibitor. होता यह है कि सबस्ट्रेट एंड इनहिबिटर जो था वो दोनों स्ट्रक्चरली सिमिलर है, दोनों की दोनों स्ट्रक्चर क्या है, दोनों की दोनों की स्ट्रक्चर सिमिलर है, और सबस्ट्रेट भी चाहता है कि वो एक्टिव साइट से जुड़े और इनहिबिटर भी चाहता है कि वो एक्टिव साइट से जुड़े। तो ध्यान रखना कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर स्ट्रक्चर में किसके सिमिलर, सबस्ट्रेट के सिमिलर, और कहां जाके बाइंड होते हैं, वो सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट पे, दैट इज एक्टिव साइट पे ही जाके बाइंड होते हैं। यहां पे देखिए इस एंजाइम में एक्टिव साइट कितनी बनाई मैंने, एक, मतलब एक एक्टिव साइट और जुड़ना चाह रहे हैं दो, इसलिए दोनों में क्या होगा, कंपटीशन होगा। अगर सबस्ट्रेट पहले एक्टिव साइट से जुड़ गया तो मतलब प्रोडक्ट बनेगा, अगर इनहिबिटर पहले जाके जुड़ गया तो फिर एंजाइम में कोई एक्टिविटी नहीं होगी और कभी भी प्रोडक्ट नहीं बनेगा। अब सवाल यह था कि सर कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर का कोई एग्जांपल है? हमने कहा हां हमारे पास एग्जांपल है।
एग्जैक्टली में सक्सीनेट और सक्सीनिक एसिड एक सबस्ट्रेट है, इसको फ्यूमेरेट प्रोडक्ट में कन्वर्ट करने वाला एंजाइम है, वो है सक्सीनिक डिहाइड्रोजिनेज। लेकिन इस सक्सीनेट से मिलता जुलता ही एक और कंपाउंड है, दैट इज मेलोनेट। ये मेलोनेट एक कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर है, को कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर है। चले भैया, अगर ये इस सक्सीनिक डिहाइड्रोजिनेज से जुड़ गया तो कभी भी फ्यूमेरिक एसिड और फ्यूमेरेट का फॉर्मेशन नहीं होगा, ये बात याद रखनी है। अब सवाल पूछेगा, सर क्या अपन कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन को ग्राफ के थ्रू एक्सप्लेन कर सकते हैं? हाँ, बड़े ध्यान से देखिएगा, लेकिन ये एनसीईआरटी में गिवन नहीं है। यहां पे देखिएगा, ये ब्लू वाला ग्राफ जो था ये इनहिबिटर के एब्सेंस में है। हमने बोला इनहिबिटर के एब्सेंस में वी मैक्सिमम मिल गया, हमने मान लिया इस वी मैक्सिमम की वैल्यू मान लो तुम 100 है, तो वी मैक्सिमम का आधा दैट इज 50 वेलोसिटी के लिए सब के एम की वैल्यू कितनी होगी? हमने बोला ये के एम की वैल्यू होगी। अब बड़े ध्यान से देखना, हमने बोला जो ही हमने इनहिबिटर डाला, हमने इनहिबिटर डाला मतलब येलो वाला ग्राफ किसकी प्रेजेंस में, इनहिबिटर सीआई की प्रेजेंस में, सीआई की प्रेजेंस में है, तो यही वी मैक्सिमम प्राप्त करने के लिए हमें ज्यादा अमाउंट में सबस्ट्रेट की जरूरत पड़ी, ज्यादा अमाउंट में सबस्ट्रेट की जरूरत पड़ी। अरे हाँ कि ना, वी मैक्सिमम तो मिल गया, 100 तो मिल गया, लेकिन सबस्ट्रेट जो पहले इस एस कंसंट्रेशन पे मिल रहा था वो अब इस एस सी आई कंसंट्रेशन पे मिल रहा है। बोलो हाँ कि ना, पहली बात। और दूसरा, इस 100 का आधा 50 जो पहले के एम की इस वैल्यू पे मिल रहा था अब वो इस के एम सी आई पे मिल रहा है। बोलो यस कि नो। वो पूछेगा बताओ कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर के केस में, केस में बताओ वी मैक्सिमम क्या बिना इनहिबिटर के बराबर मिल सकता है? आप कहोगे हाँ, वी मैक्सिमम जो था वो पहले के बराबर मिल सकता है, मतलब सेम से मिल जाएगा। वो कहेगा क्या केएम की वैल्यू भी पहले के बराबर होती है? आप कहोगे ना, पहले केएम की वैल्यू ये थी कम और दोबारा क्या होगी ज्यादा, मतलब केएम की वैल्यू तो कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर के केस में क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। आप देख लीजिए। चले दूसरा था मेरे पास नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन। बेटा नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन, बेटा ये मेरे पास एंजाइम है, ये ऐसे एंजाइम है जिसमें एक्टिव साइट तो होती है, that is substrate binding site तो होती है, उसके अलावा भी कुछ साइट प्रेजेंट होती है जिनको अपन बोल देते हैं allosteric site other than active site. अब यहां पे क्या होता है, ये मेरे पास सबस्ट्रेट है, ये येलो वाला मेरे पास नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर है, और आप क्लियरली देख सकते हैं यहां सबस्ट्रेट की स्ट्रक्चर अलग और इनहिबिटर की अलग, मतलब they are not structurally similar, दोनों स्ट्रक्चरली सिमिलर नहीं होते, दोनों स्ट्रक्चरली सिमिलर नहीं होते। सबस्ट्रेट और इनहिबिटर की स्ट्रक्चर क्या होती है, अलग अलग। अरे जब स्ट्रक्चर अलग अलग तो ये बाइंड भी अलग अलग साइट पे होंगे। सबस्ट्रेट जाके बाइंड होगा कहां पे, एक्टिव साइट पे, और ये इनहिबिटर जाके कहां बाइंड होगा, हमने बोला ये इनहिबिटर जाके बाइंड होगा कौन सी साइट पे, एलोस्टेरिक साइट पे।
चले अपन आगे, इसलिए हमने इसको बोला नॉन कॉम्पिटिटिव, दोनों की साइट अलग-अलग है इसलिए दोनों में कोई कंपटीशन देखने को नहीं मिलता। और इसका बड़ा फेमस एग्जांपल है साइटोक्रोम ऑक्सीडेज एंजाइम जो था उसके लिए एक नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर है साइनाइड, साइनाइड। चले भैया अपन आगे, सवाल था सर क्या हम इसको ग्राफ के थ्रू बता सकते हैं? बिल्कुल बता सकते हैं। अब देखिए एब्सेंस ऑफ एनसीआई की एब्सेंस में ये ब्लू वाला ग्राफ बनाया जिसमें वी मैक्सिमम की वैल्यू हमें कितनी मिली, मान लीजिए हमें वी मैक्सिमम की वैल्यू मिली, वो मिली 100 मिली। चले दूसरा ग्राफ जो हमने बनाया, हमने बोला इसमें वी मैक्सिमम की वैल्यू 100 मिली और के एम की वैल्यू जो थी वो के एम की वैल्यू ये रही, मतलब V maximum by two that is 100 का आधा कितना 50, 50 वेलोसिटी प्राप्त करने के लिए ये था अपने पास के एम दैट इज सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन। अब हमने जो ही इनहिबिटर डाला, इनहिबिटर की प्रेजेंस में ग्राफ आया बेटा सेकेंडरी वाला, से-, दूसरे वाला, मतलब ये मेरे पास है प्रेजेंट, प्रेजेंस ऑफ एनसीआई में, प्रेजेंस ऑफ एनसीआई में देखा तो वेलोसिटी ऑफ रिएक्शन 100 नहीं मिला, कितना मिला, मान लीजिए वेलोसिटी ऑफ रिएक्शन मिला वो मिला सी। तो पूछेगा कि बताओ एनसीआई के केस में वी मैक्सिमम की वैल्यू क्या इनहिबिटर के एब्सेंस में वी मैक्सिमम की वैल्यू के बराबर होती है? आप कहोगे नहीं, उससे क्या होगी कम, इसलिए हमने बोला वी मैक्सिमम क्या हो गया डिक्रीज। वो पूछेगा बताओ केएम पे क्या फर्क पड़ा। बेटा यहां पे 50 वेलोसिटी के लिए केएम इतना था, यहां पे वेलोसिटी क्या हो गया 80 का आधा कितना 40। हमने बोला 40 को प्राप्त करने के लिए अपने पास आया केएम एनसीआई, आ गया कि नहीं आ गया? तो वो पूछेगा बताओ इनहिबिटर डाला तब वी मैक्सिमम का आधा वेलोसिटी, पहले आधा था 50, इस बार आधा है 40, उसको आधे से मतलब है, वैल्यू से मतलब नहीं है। तो बोलेगा वी मैक्सिमम का आधा वेलोसिटी प्राप्त करने के लिए सबस्ट्रेट की कितनी कंसंट्रेशन जरूरत पड़ी? हमने बोला पहले के एम थी और बाद में भी के एम, मतलब के एम प्लस के एम बराबर के एम एन सी आई, दोनों क्या है बराबर। तो बोलेगा बताओ के एम की वैल्यू घटी की बढ़ी, आप कहोगे के एम की वैल्यू क्या रही सेम सेम। ये रिजल्ट आपको याद रखना है और ये ग्राफ भी आपको याद रखना है, पूछा जा सकता है। ठीक है जी, अपन आगे बढ़ते हैं। आगे हमसे कंसेप्ट पूछा कि सर होलो एंजाइम क्या होते हैं। बेटा जब भी कोई होलो एंजाइम के बारे में पूछे तो ध्यान रखना होलो एंजाइम के दो पार्ट है, एक तो प्रोटीन पार्ट और उस प्रोटीन पार्ट को अपन बोलते हैं एपो एंजाइम, एंड दूसरा मेरे पास होता है नॉन प्रोटीन पार्ट और उस नॉन प्रोटीन पार्ट को बोलते हैं कोफैक्टर। नॉन प्रोटीन पार्ट को क्या बोलते हैं? कोफैक्टर। तो जब भी कोई कहे बताओ होलो एंजाइम क्या, मैंने कहा जिसके दो पार्ट, एक एपो एंजाइम जिसको अपन बोलते हैं प्रोटीन पार्ट दूसरा होता है कोफैक्टर, जो कैसा होता है बेटा, हमने बोला ये होता है नॉन प्रोटीन पार्ट। इन दोनों से मिलके ही अपने पास क्या बनता है, होलो एंजाइम बनता है। सवाल था सर एक होलो एंजाइम में जब ये दोनों जुड़े रहेंगे तभी तो होलो एंजाइम होगा। बोला हाँ, अगर होलो एंजाइम में से इस कोफैक्टर को मैं हटा दूँ तो क्या होगा बेटा? अगर किसी भी होलो एंजाइम से कोफैक्टर हटा दोगे तो उस एंजाइम की एंजाइमेटिक एक्टिविटी का क्या हो जाएगा, लॉस। वो किसी भी रिएक्शन के वेलोसिटी को चेंज नहीं कर पाएगा, एंजाइमेटिक एक्टिविटी इज लॉस्ट। तो एंजाइम में एंजाइमेटिक एक्टिविटी होने के लिए कोफैक्टर होना जरूरी है। बिना कोफैक्टर के कोई भी होलो एंजाइम एक्टिव नहीं होता, वो इनएक्टिव होता है। चले सर ये कोफैक्टर जो होते हैं ये कितने टाइप के होते हैं? बेटा कोफैक्टर तीन टाइप के हो सकते हैं। एक तो हो सकता है प्रोस्थेटिक ग्रुप बोल देंगे, एक को अपन कोएंजाइम बोल सकते हैं और एक को अपन इनऑर्गेनिक कोफैक्टर बोल सकते हैं। सवाल था सर अंतर क्या था? बेटा एग्जैक्टली में प्रोस्थेटिक ग्रुप एंड कोएंजाइम है, ये ऑर्गेनिक कोफैक्टर है। कैसे है? ऑर्गेनिक कोफैक्टर। अगर ऑर्गेनिक कोफैक्टर एपो एंजाइम से टाइटली अटैच्ड है तो उसे बोलेंगे प्रोस्थेटिक ग्रुप। अगर वो लूजली अटैच्ड है तो उसे क्या बोलेंगे? कोएंजाइम। प्रोस्थेटिक ग्रुप जैसे हीम पार्ट जो होता है, जैसे हीम पार्ट होता है वो अपने पास कैटेलेज पेरोक्सीडेज एंजाइम से टाइटली अटैच्ड है, वो क्या है? Prosthetic group. इसी तरह जैसे एनएडी, एनएडीपी, इन दोनों में प्रेजेंट है niacin, that is vitamin B three present है, और वो कैसा होता है? लूजली अटैच्ड होता है। बेटा इनऑर्गेनिक कोफैक्टर जो होता है ये इस इनऑर्गेनिक कोफैक्टर में इनऑर्गेनिक कंपाउंड और मैं कहूं कोई मेटल जो है वो लूजली अटैच्ड है through coordination compound to the active site of enzyme पे। जैसे हम बात करें जिंक जो है वो कहां प्रेजेंट है, कौन से एंजाइम में प्रेजेंट है? कार्बोनिक एनहाइड्रेज में, कार्बोक्सी पेप्टाइडेज में। इसी तरह कैल्शियम प्लस टू किसमें है? सक्सिनिक डिहाइड्रोजिनेज में। इस तरह आयरन जो है Fe plus two, Fe plus three किसमें प्रेजेंट है? पेरोक्सीडेज एंड कैटलेज में। इस तरह मैग, मैग्नीशियम प्लस टू किसमें है? हेक्सोकाइनेज में। इसी तरह सलाइवरी एमाइलेज दैट इज टाइलिन में क्या प्रेजेंट है? क्लोराइड। ये सारे सारे क्या है? Inorganic cofactors which are loosely attached to active site of enzyme through coordination bond. चले भैया अपना आगे नेक्स्ट सवाल था सर अगर कोई हमें कहे classification and nomenclature of enzyme के बारे में बताइए। बेटा एग्जैक्ट एग्जैक्टली में अपने पास एक कमेटी इंटरनेशनल लेवल पे बनाई गई जिसको बोलते हैं एंजाइम कमेटी। क्या बोलते हैं? एंजाइम कमेटी या एंजाइम कमीशन। एंजाइम कमीशन जो है ये एंजाइम कमीशन ने एग्जैक्टली में एंजाइम्स को सिक्स मेजर क्लासेस में क्लासिफाइड किया। कितनी मेजर क्लासेस में? सिक्स मेजर क्लासेस में। कौन कौन सी थी? सबसे पहली क्लास को बोलते हैं डिहाइड्रोजिनेज या ऑक्सीडो रिडक्टेज, दूसरी को बोलते हैं ट्रांसफेरेज, तीसरी को बोलते हैं हाइड्रोलेज, चौथी को बोलते हैं लाइएज, पांचवी को बोलते हैं आइसोमरेज एंड छठी को बोलते हैं लाइगेज। बेटा इन क्लास के नाम इसी सीक्वेंस से याद रखने, सीक्वेंस फिक्स है। वो पूछेगा बताओ पहली कौन सी, आप कहोगे डिहाइड्रोजिनेज या ऑक्सीडो रिडक्टेज।
चले, पूछेगा दूसरी कौन सी? ट्रांसफेरेज। तीसरी कौन सी? हाइड्रोलेज। चौथी कौन सी? लाइएज। पांचवी कौन सी? आइसोमरेज। छठी कौन सी? छठी आप बोलोगे लाइगेज। चले, फिक्स है। अब सवाल था ऑक्सीडो रिडक्टेज और डीहाइड्रोजिनेज क्या होती है? बेटा डीहाइड्रोजिनेज एंजाइम वो होते हैं जिसमें ये दो सबस्ट्रेट है, एक ए टाइप का और एक बी टाइप का। हमने देखा ए इनिशियली ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म है और बी कौन सी में रिड्यूस्ड फॉर्म है। हमने बोला जब भी डीहाइड्रोजिनेज या ऑक्सीडो रिडक्टेज एंजाइम आएगा तो यहां से वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा, यहां से वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा। ए जो ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म में था इसका तो हो जाएगा रिडक्शन, और बी जो रिड्यूस्ड फॉर्म में था उसका क्या हो जाएगा? ऑक्सीडेशन। इसी को बोलते हैं डीहाइड्रोजिनेज या ऑक्सीडो रिडक्टेज एंजाइम। ये काम करते हैं। जैसे कैटलेज हुआ, पेरोक्सीडेज, वो इसी कैटेगरी का एंजाइम है। दूसरा अपने पास है, दूसरी अपने पास है, उसको बोलते हैं ट्रांसफेरेज। बेटा ट्रांसफेरेज नाम से पता चल रहा है ये ट्रांसफर करेगा किसका? किसी ग्रुप का, लेकिन वो ग्रुप हाइड्रोजन ही होना चाहिए। अदर देन हाइड्रोजन, हाइड्रोजन को छोड़ के किसी दूसरे ग्रुप का क्या करेगा? ट्रांसफर करेगा। बड़े ध्यान से देखिएगा, हमने बोला ये कोई सबस्ट्रेट है ए और इससे ग्रुप जुड़ा हुआ है जी और ये कोई सबस्ट्रेट है बी। जो ही यहां पे ट्रांसफेरेज एंजाइम डालूंगा, ट्रांसफेरेज एंजाइम क्या काम करेगा? इस जी ग्रुप को ए से हटा के किस पे ट्रांसफर कर देगा? बी पे। देखिए जी ग्रुप को ए से हटा के किस पे कर दिया ट्रांसफर? बी पे। ऐसे एंजाइम को बोलते हैं ट्रांसफेरेज। जैसे अपने पास काइनेज, काइनेज हेक्सोकाइनेज एंजाइम यही तो करता है, ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बना रहा है, दैट इज काइनेज नेचर का एंजाइम है। नेक्स्ट हाइड्रोलेज। बेटा ये हाइड्रोलेज एंजाइम हाइड्रोलाइसिस करते हैं। क्या करते हैं? हाइड्रोलाइसिस, मतलब बॉन्ड को तोड़ेंगे और पानी को वहां पे जोड़ेंगे, मतलब पानी की प्रेजेंस में करेंगे। ये किसको? ये पेप्टाइड बॉन्ड को, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड को, एस्टर बॉन्ड को, चले फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड को, इनको तोड़ने का काम करते हैं। कैसे? मान लीजिए कंपाउंड है, हमने बोला ये इनका बॉन्ड था, ये जो ही बॉन्ड टूटा, हमने बोला ए जो था उस ए पे चार्ज आया प्लस, बी पे चार्ज आया माइनस। यहां पे वाटर की प्रेजेंस में रिएक्शन हुई, वाटर टूटा, माइनस प्लस, प्लस वाला किससे जुड़ गया? माइनस पे, माइनस से जुड़ गया तो क्या बन गया? बी एच, ए वाला से बन गया ए ओ एच। तो हमने यही तो बोला कि यहां पे बॉन्ड टूटेंगे और वो किसकी प्रेजेंस में टूटेंगे? वाटर की प्रेजेंस में टूटेंगे। इसलिए हमने बोला जितने भी डाइजेशन के एंजाइम है वो सारे ऐसे ही एंजाइम है, दैट इज हाइड्रोलेज एंजाइम है। तभी तो हम कहते हैं डाइजेशन एक हाइड्रोलाइटिक प्रोसेस है। नेक्स्ट अगला अपने पास है लाइएज। लाइएज एंजाइम क्या काम करते हैं? बेटा लाइएज एंजाइम भी बॉन्ड तोड़ने का काम करते हैं, बॉन्ड तोड़ने का काम करते हैं, लेकिन ये हाइड्रोलाइसिस नहीं करते, ये वाटर की प्रेजेंस की जरूरत नहीं है। तो सवाल था सर कैसे करेंगे? मान लीजिए ये कोई कंपाउंड है, यहां पे ए से जुड़ा हुआ है एक्स और बी से जुड़ा हुआ है वाई। ये क्या काम करेंगे? ये इन ए एंड बी के बॉन्ड को तोड़ देंगे। ए एंड एक्स के बीच के बॉन्ड को तोड़ दिया, इधर बी एंड वाई के बीच के बॉन्ड को तोड़ दिया। तो आपने देखा यहां पे एक्स वाई करके न्यू कंपाउंड बन गया कि नहीं बन गया? उसके साथ साथ ए एंड बी के बीच कैसा बॉन्ड बनवा दिया? डबल बॉन्ड बनवा दिया। तो जब भी कहे कि ऐसे कंपाउंड जो बिना हाइड्रोलाइसिस के बॉन्ड तोड़ के डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन कर दे, ऐसे एंजाइम को कौन सा एंजाइम बोलते हैं? आपको ऐसे एंजाइम को बोलते हैं लाइएज एंजाइम। क्या बोलते हैं? लाइएज एंजाइम। अगला था पांचवा, वो था अपने पास आइसोमरेज। बोलो सर आइसोमरेज क्या करते हैं? अरे आइसोमरेज आइसोमर्स बनाएंगे, और आइसोमर्स की केमिकल फॉर्मूला स्ट्रक्चर क्या थी? सेम सेम, केवल पोजीशन बदली थी। केमिकल फॉर्मूला तो सेम सेम था। जैसे यहां पे देखिए कोई कंपाउंड है, इसमें पहले ए आ रहा है और बाद में बी आ रहा है। अगर आइसोमरेज एंजाइम डालोगे तो इसका जनरल फॉर्मूला सेम सेम रहेगा, केवल अरेंजमेंट बदलेगा। मतलब पहले आ गया बी और बाद में क्या आ गया ए, जैसे ग्लूकोज आइसोमरेज। चले नेक्स्ट, अगला था लाइगेज। लाइगेज एंजाइम जो था वो लाइगेज एंजाइम भी बॉन्ड का फॉर्मेशन करवाएगा। किसका फॉर्मेशन करवाएगा? बॉन्ड का, लेकिन डबल बॉन्ड नहीं, यहां करवा रहा है बॉन्ड का फॉर्मेशन। कैसे? ए एक सबस्ट्रेट है, बी दूसरा सबस्ट्रेट है, दोनों अलग अलग है। जो ही लाइगेज एंजाइम डालोगे इसने दोनों के बीच क्या करवा दिया? बॉन्ड का फॉर्मेशन, और बन गया ए बी, और बन गया ए बी। चले, तो आपको एंजाइम की क्लास याद रखनी है, ये रिएक्शन के बेसिस पे ये बातें भी आपको याद रखनी है। अब सवाल था सर एंजाइम का नोमेनक्लेचर कैसे करें? बेटा जब भी एंजाइम का नोमेनक्लेचर करोगे तो लिखा मिलेगा आपको E C three point two point two point two point S E C three point two point two point one. चले, ऐसे मतलब चार न्यूमेरिक वैल्यू लिखी रहेगी, यहां five point ten point four point one भी लिख सकता है, फोर पॉइंट लास्ट में वन की जगह फाइव भी लिख सकता है, ऐसी कोई वैल्यू लिखी मिलेगी, बड़े ध्यान से देखना। इसी का मतलब क्या होता है? Enzyme commission. ये जो फर्स्ट न्यूमेरिक वैल्यू रिप्रेजेंट करती है क्लास को, किसको रिप्रेजेंट करती है? क्लास को। और हमें पता है एंजाइम को कितनी क्लास में डिवाइड किया? छह क्लास में, तो तीन, मतलब ये तीसरी क्लास का, और तीसरी क्लास कौन सी है? हाइड्रोलेज। नेक्स्ट दूसरी न्यूमेरिक वैल्यू है वो रिप्रेजेंट करती है बेटा सब क्लास को, और याद रखना एक क्लास में मिनिमम तो चार और मैक्सिमम तेरह सब क्लास हो सकती है, मिनिमम चार और मैक्सिमम तेरह सब क्लास होती है। चले भैया, अब ये तीसरी न्यूमेरिक वैल्यू है ये रिप्रेजेंट करती है सब सब क्लास में, मतलब इस सब क्लास के अंदर भी क्लासेज हैं जिनको बोलते हैं सब सब क्लासेज। तो जब भी पूछे कि तीसरी न्यूमेरिक वैल्यू किसको रिप्रेजेंट करती है, सब सब क्लास को। ये जो वन है लास्ट न्यूमेरिक वैल्यू, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? ये कह रहा है कि उस सब सब क्लास में एंजाइम एक सीक्वेंस में एक सीरियल नंबर से लिखे हुए हैं, तो ये एक रिप्रेजेंट कर रहा है कि सब सब क्लास में फर्स्ट नंबर वाला एंजाइम है ये। तो जब भी पूछे चौथी न्यूमेरिक वैल्यू किसको रिप्रेजेंट कर रही है, तो ये रिप्रेजेंट कर रही है serial number of enzyme in sub sub class. चले तो बच्चे यहां पे जाके हमने एंजाइम के बारे में भी बात खत्म कर दी और पूरा का पूरा बायोमोलिक्यूल वाला पोर्शन भी डील कर लिया। बेटा बड़ा इंपॉर्टेंट पोर्शन है, हर बार neet से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दो तीन क्वेश्चन कम से कम यहां से आते हैं, तो आप कंसंट्रेशन का लेवल बढ़ाना और फोड़ डालना चैप्टर को, ताकि तुम्हारे जो भी दो तीन सवाल हो वो बिल्कुल सही हो और आप लाखों लोगों की भीड़ से अपने आप को निकाल पाए। तो दोस्तों अब अपने पास zoology का केवल अंतिम चैप्टर बचा है, दैट इज एनिमल किंगडम, और जल्द ही हम मिलेंगे उस चैप्टर को लेकर भी। तब तक के लिए आप सभी खुश रहें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, thank you, thank you very much.